ताऊ खांचा और सरदार के साथ। खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है।
दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री श्री केजरीवाल जी का स्वागत है Teen Taal में। कमला हारिस रे हारिस बीचे कार्तिक में बैले बारिश।
एलॉन मस्क के साथ डोनाल्ड ट्रंप खड़े हुए हैं और उनसे कहते हैं कि पूर्व उद्योगपति इसलिए कहा क्योंकि अब मंत्री बनने वाले हो।
कितनी सीमा हो तुम, कितना लप्पू हूँ मैं।
तो मैं गया अपना जैकेट वैकेट उतारा और जब बिस्तर में रजाई उसने बिछाई नहीं थी गद्दे पे और खोल करके जब अपने ऊपर डाला तो आप कहाँ पर रहते बुरी तरीके से। तो वो गधा उठा और मुझे बोला अर्थक्वेक भूकंप। हमें भूकंप नहीं है हम बुरी तरीके से काँप रहे थे कि रजाई उड़ाओ और उड़ाओ।
अगर मृत्यु नहीं होती तो कोई रिलीजन, कोई ईश्वर की आराधना नहीं होने वाली थी इस दुनिया में। ये सब जितनी आइडिया आया ना कि किसने बनाया, कौन पालनहार है, कुछ नहीं होता। सिर्फ़ एक ही सवाल था, कोई मर गया तो लोगों को लगा कि अबे वो है किधर गया। जो जानवर होते हैं वो प्रजनन के लिए जाने जाते हैं, है ना। कुत्तों को पकड़ पकड़ के स्टेरिलाइज किया जाता है। एक वही है जिनको उसमें भी आलस है, उनको हाँ उनको फ़िल्में दिखाई गई उत्तेजक कि भाई आपकी जनसंख्या घट रही है यार, आप लोग
हाँ।
कुछ करो।
कुछ करो, आप पारसी हो क्या? लेकिन नहीं।
और आपके हौदी में चोकर डाला गया है, आप उसको दिन भर चबा रहे हैं धीरे धीरे। कितनी सदी की सबसे बौद्धिक हरकत है ये।
सीधा मग्गे से पानी उठा बड़ी हिम्मत से कड़ाके की सर्दी थी दिसंबर वाली। और हर हर महादेव करके अपने ऊपर डाला जितनी तेज़ी से मैं पानी डाला था उतनी तेज़ी से मैं बिस्तर में जाके घुस गया।
कितने मेहनत कश हो तुम, कितना लप्पू हूँ मैं, देखना एक दिन दोनों मर जाएँगे।
साहिबान जाम की तालिबान तो नहीं लगी?
कितने हुरमुट हो तुम, कितना चिरकुट हो मैं,
क्या सितम है।
क्या सितम है कि हम लोग जम जाए।
दो पंजाबी गाड़ी में बैठे, गाड़ी में छोले चावल छोले चावल होए रे, गाड़ी में बैठे दो बंगाली, दो बंगाली गाड़ी में बैठे। अब ट्रेन चल रही है, गाड़ी में माछ भात माछ भात होए रे।
वही रखते हैं दो बंगाली, तीन होंगे तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ़ इंडिया हो जाएगी।
सुबह सुबह जब नहा धो के निकलो तो लगता है जैसे खेत में मीठी हवा चल रही है और सरसों फुलाने लगा है।
शाम को थके हारे लुंज पुंज घर लौटते वक्त ऑफिस के बाद लगता है मानो पूरे खेत को पाला मार दिया हो। जहां हम बैठे हैं वहां फिजा बहुत ख़राब श्रेणी में बरकरार है। बचाव की योजनाएं बहाव के झाग में खो जा रही हैं। राहत और आराम के घंटे खोजे नहीं मिल रहे। हर बार की तरह सत्ता जाने और मिल जाने की खबरें छाई हुई हैं और शाणे लोग इस बात को समझने में नाकाम हो रहे हैं कि ये हुआ क्या। हम साथ साथ आज सात सात यानी सतहत्तर सेवेंटी सेवन के आंकड़े पर पहुंच गए हैं।
वाह।
सतहत्तर को देखो तो लगता है कि दो छोटे छोटे झिल्लीदार पैरों वाले उड़नहीन पेंगुइन सुस्ताते हुए एक दूसरे के आगे पीछे चल रहे हों। सुस्ती कवियों और बदखोरों के लिए सबसे मुफीद अवस्था है, क्योंकि सुस्ताते हुए ही ये लिखा जा सकता है कि पोरे पोरे बदन नोचाता, कोरे कोरे खारिस, मुटका नारंगी के रंगल जमाना, खिखिया खिखिया मारिस, एक रात में पलटल माथा अब कहवा से पारिस, कमला हारिस रे हारिस, कमला हारिस, बीचे कार्तिक के बीचे कार्तिक में कैले बारिश, कमला हारिस रे हारिस। शुरू करते हैं Teen Taal सीजन टू का सतहत्तरवां एपिसोड कमलेश ताऊ, आसिफ खां चा और कुलदीप सरदार के साथ।
जय
जय हो।
जय हो जय हो जय हो।
हो जय हो जय हो।
हालांकि उसको गाया जाता है, लोकगीत है ये।
हाँ, मतलब मुझे आता नहीं। हाँ।
मला हारिस रे हारिस बीचे कार्तिक में बैले बारिश, ये राग है उसका।
बारिश।
हम्म
इस पे इसी का नकल है, गोविंदा आलारे करके गाना।
हम्म हम्म।
गोविंदा आला रहे हाँ।
आलस्य में लिखा या मैं वो ढूंढ रहा था इस रिजल्ट के बाद वो वाला सत्य परेशान हो सकता है पराजित नहीं। बहुत अच्छे अच्छे रिएक्शंस आए हैं, लेकिन मुझे तो बहुत फख्र हुआ कि भारतीयों ने जो मीम सेना ने जो मीम्स बनाए हैं उसमें वो डोनाल्ड,
हाँ
रैली वाले।
हाँ, एलॉन मस्क के साथ डोनाल्ड ट्रंप खड़े हुए हैं और उनसे कहते हैं कि पूर्व उद्योगपति इसलिए कहा क्योंकि अब मंत्री बनने वाले हो। <laughs> एंजॉय किया, लेकिन मतलब एक अच्छी हाँ। अच्छी फिल्म के जैसा चुनाव था ये।
हाँ, देखो क्या होता है, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, जो दूसरे का सुख देखकर सुखी होते हैं, एक दूसरे का दुख देखकर दुखी होते हैं।
हम्म
हमारे लिए चूंकि मामला अपना नहीं था, दूसरे का था, तो हमारे पास दो ऑप्शन थे,
हम्म
तो हमने पहला वाला चुना कि कहीं नहीं हम उनकी खुशी में खुश हो जाएं।
हम्म, उसमें शामिल हो जाते हैं।
रो के कुछ मिलेगा नहीं।
हम्म।
जो वहाँ रो रहे हैं उनको भी कुछ नहीं मिलेगा, जो यहाँ रो रहे हैं उनको भी कुछ नहीं मिलेगा।
अच्छा लोगों ने थ्रेड बनाए हैं मतलब उसको लिबरल मेल्ट डाउन का नाम दिया है।
हाँ।
बट वे लोग जो कमला हैरिस के ना आने से दुखी हैं तो उनके सोशल मीडिया पर जो रिएक्शंस हैं जिनमें कुछ महिलाएं रो भी पड़ी हैं तो उसको
हम्म। हाँ।
कुछ नहीं, ज़्यादातर रो ही रही हैं वो जो रिएक्शन है।
लोगों ने जम हाँ हाँ तो उसके थ्रेड बना दिए लोगों ने कि ये देखिए।
जब 205 पे भी सीट आके अटकी हुई थी उनकी तो एक लेडी थी जो बार बार कह रही थी अभी भी उम्मीद हमारी पूरी है, ट्रंप 230 पे थे, तो वो होप नहीं छोड़ा जा रहा था, लेकिन साफ साफ पता था कि इलेक्शन जो है हरियाणा जैसा कुछ हो चुका था वहाँ पे।
हम्म। मुझे इतना आनंद आता है ना ताऊ, जैसे आपने लोकगीत की ज़मीन पर अमेरिकी चुनाव पर एक टिप्पणी की, इतना कॉन्ट्रास्ट है इसमें। मुझे भी, मैं अपने गांव अवध जाता हूँ और जो मेरे रिश्ते में नाना लोग लगेंगे, वे रिश्ते में मामा लोग लगेंगे, उनके साथ बैठकर जब वे अवधि में अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर डिस्कस करते हैं और वो बताएंगे आपको कि डोनाल्ड ट्रंप जीते यह हमारा ज़रूरत है कि ग्रीन कार्ड जो है हैरिस ले ली है, तो वो उनको मतलब जितनी उनकी जितनी अखबारों से उनकी समझ बनी है उसको जब वो देशज भाषा में प्रेजेंट करते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संदर्भ में, बहुत आनंद आता है मुझे सुनने में।
हम्म।
मतलब क्योंकि ये आईआर की जो भाषा है ना वो बहुत ही अंग्रेज़ी और जारगन वाली और क्लिष्ट है, और यूँ समझा जा, जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को जो समझता है डिप्लोमेसी, दो देशों के आपसी संबंध और उनका भाषाई व्यवहार, व्यापारिक व्यवहार, सामरिक व्यवहार कैसा होगा, ये समझने वाला व्यक्ति बौद्धिक तौर पर श्रेष्ठ है।
हम्म।
पर जैसे ही आप गांव में जाते हैं और इस पर बातचीत देखते हैं तो ये भरम थोड़ा सा टूटता है, तो मज़ा आता है।
ज़मीन
हाँ।
चाहे कहीं की हो, खबर कहीं की हो, अखबार अगर हमारे ज़मीन में लपेट कर लपेट कर दे दो
अपनी ज़मीन।
हम्म।
तो अखबार में ज़मीन की सौंध आ जाती है। पंजाब के किसान, पंजाब की धरती, पूरे देश के लिए कमला हार गया, हार गई।
हम्म।
हम्म।
पंजाब के लिए कमला जीत गया।
कैसे?
पंजाब के लिए कमला जीत गया।
हम्म।
मतलब?
कैसे वही <laughs> मतलब मैं भी ये पूछूं
कमला पंजाब में पागल को बोलते हैं,
अच्छा ओ हाँ, मैं कमली कमली
तो अच्छा,
जिसको
गाना है ना,
कमली कमली कमली,
आप पगला बोलते हैं।
हाँ।
हाँ
ओ यार, missed the joke, killed the joke.
हाँ, हम भी सोच रहे हैं कमला कमला फिर, लेकिन एक चीज़ और हुई कि कमला नापसंद है,
हम्म।
हाँ
कमला पसंद नहीं रहता।
देखो यार, मेहनत बहुत किया, पैसा बहुत बाईस, बहुत, पर क्या होता है कि लोग अब ना दुनिया में लोग कहते हैं बहुत ख़राब हो गए हैं हेट के लिए।
हम्म।
देखो कम ट्रंप जो है ना, उसमें सारी बुराइयां थी। ऐसे आदमी को राष्ट्रपति क्या चपरासी नहीं बनना चाहिए। महिला महिलाओं को उसका ट्रीटमेंट,
हाँ मतलब फेलिनी। हम्म हम्म।
हम्म।
नस्लवादी, बेईमान, जुट्ठा, बदमाश। जब उसको जब पहली बार बना तो उसने कहा कि मुसलमानों के लिए बैन है अमेरिका में आना, फिर कहा पांच देशों के मुसलमानों के लिए बैन है। तो उसमें दुनिया की जितनी बुराइयां हो सकती है ना, वो सब है।
कूट कूट कर भरी गई।
कूट कूट के भरी हुई है।
हाँ, लेकिन वो भी कमला हैरिस की सभी अच्छाइयों पर भारी पड़ी, क्योंकि लोग अब तंग आ गए हैं एक चीज से कि विचारधारा थोपा जाना, एक बहुत कम लोगों की विचारधारा, कुछ इलीट लोगों की विचारधारा, उनका विश्वास कि दुनिया कैसी होनी चाहिए, जिनके लिए एबॉर्शन सबसे बड़ा इशू बन गया।
हाँ, एक्चुअली ये इतनी अजीब सी बात लगी कि उनके पास कोई और मुद्दा ही नहीं था डेमोक्रेट्स के पास।
ये कि ट्रांस लोगों के राइट्स हमारे समाज का हिस्सा है और उनको बराबरी का दर्जा मिलना चाहिए, पर उनकी राइट्स के बारे में ऐसे हल्ला करना कि वो स्पेशल है, और परिणाम देख लो आप, आखिरकार तो फैसला उनके अगेंस्ट गया ना। जो आदमी उनके बारे में अच्छे विचार नहीं रखता उसके हाथ में सत्ता चली गई, क्योंकि आपने ऐसा माहौल बना दिया कि यही लोग मीनिंगफुल हैं, बाकी लोग नहीं हैं।
आप
सोशलिज्म का एक देखो, कम्युनिज्म का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जो लेफ्ट का है, वो लोगों को गरीब रखते हुए जागृत करना चाहती है। उनको इससे बहुत प्रॉब्लम है कि प्रॉस्पेरिटी फैल जाए, लेकिन उनको उनको जागृत भी करना है। तो वो वहां के कंजर्वेटिव सोसाइटी को, समाज तो वही है ना, उसको जमा नहीं, और उन्होंने मना कर दिया, और इस बार अच्छे से मना किया है।
हम्म।
पिछले बार
मैं आपको ऐसा लगता है कि ये कैंडिडेचर कमला हैरिस का जो था वो उतना वो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट ही नहीं थी, या कैंडिडेट तो स्ट्रॉन्ग थी वरना इतनी फंडिंग जैसी उनके अनाउंस हुआ उन, उनको इतना फंड मिला है डेमोक्रेटिक पार्टी को, वो अपने कैंपेन को ठीक से नहीं चला पाई। मतलब दो चीज़ें हैं कि यार उम्मीदवार ही बढ़िया नहीं था, और दूसरा है कि जो प्रचार था वो स्ट्रेटेजिक तरीके से बहुत ही फेलियर रहा। जैसे डोनाल्ड ट्रंप का आप उस तरफ देखें तो चतुराई से भरा हुआ, उस दिन के
मस्क थे उसके साथ।
पर उसने प्राइमरी, उसने लोगों को हराया, तब वो कैंडिडेट बना है।
बाद से जब नहीं वो तो है, मतलब हाँ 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 नहीं इलेक्शन कैंपेन भी बहुत उनका स्ट्रांग रहा है।
यस, वो काफी पहले से किया, कमला ने थोड़ा बाद में शुरू किया।
हाँ हाँ
क्यों? क्योंकि एक षड्यंत्र के तहत हुआ ये सब। Teen Taal में नहीं बोलना चाहिए इसे, पर सही है। अगर डेमोक्रेटिक पार्टी अपने यहां प्राइमरी करवाती तो उसमें से हो सकता है कमला हैरिस से बेहतर कैंडिडेट उभर के आ सकता था। बराक ओबामा क्या थे? कौन जानता था उनको प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के पहले? उभर के आया ना।
नहीं, पर उनके नेशनल कन्वेंशन में तो यही चुने गए थे जो बाइडन।
तो वही तो बोल रहा हूं, होगा तब ना। आपने एक षड्यंत्र के तहत कुछ होने नहीं दिया। डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से कुछ लोगों ने ये डिसाइड कर लिया, जिसमें कि बड़े बड़े पूंजीपति, अरबपति, सिलिकॉन वैली, हॉलीवुड और जो तथाकथित एस्टेब्लिशमेंट है, उसने ये डिसाइड किया कि कमला लड़ेगी क्योंकि कमला को हम चला सकते हैं। तो कमला कैसे लड़ती? अगर प्राइमरीज होते तो हो सकता है कमला हार जाती।
हम्म।
तो आपने कहा कि नहीं, बाइडन ही लड़ेंगे, तो अब तो कोई प्राइमरी होने का सवाल नहीं है, प्रेसिडेंट है ही, तो वो अगर दोबारा लड़ेंगे तो प्राइमरीज नहीं हुए। और जब ऐसा वक्त आ गया लाइक सितंबर टाइप में, you know, बहुत देर करके आपने कहा कि नहीं बाइडन नहीं लड़ेंगे, तो कौन लड़ेगा?
हाँ मतलब
कमला।
कमला लड़ेगी, क्योंकि प्राइमरीज का टाइम नहीं है।
हम्म।
और आपने इतनी स्लाई तरीके से कमला को आगे कर दिया।
जो पहली सीएनएन पे प्रेसिडेंशियल डिबेट हुई थी वो इतनी एक तरफा थी, मतलब उसमें जो बाइडन कहीं टिके नहीं डोनाल्ड ट्रंप के सामने, ऐसा लगा। कमला हैरिस की जो बाद में दूसरी प्रेसिडेंशियल डिबेट हुई डोनाल्ड ट्रंप के साथ, उसमें फिर भी एक टक्कर दिख रही है दोनों तरफ से।
हाँ।
आप देखें, उन्होंने अपने मुद्दों के हिसाब से ट्रंप को घेरा, उन पे जो आरोप हैं उनके नज़रिए से, लेकिन जो बाइडन तो एकदम बहुत ही परफॉर्मेंस किया प्रेसिडेंशियल डिबेट के दिन।
नहीं, उस दिन कमला ने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया। उस दिन ट्रंप जो है वो उस दिन तो लूज कर गए थे।
हाँ।
अब ये कह लो कि मीडिया उनके साइड थी या नहीं, तो ठीक है, पर ट्रंप उस दिन हार गए।
हम्म। <coughs> लेकिन, लेकिन मुझे वो गार्बेज वाला जो हुआ ना, कचरा सेठ जो बन के उन्होंने किया है, वो मुझे बहुत स्मार्ट मूव लगा। मतलब राजनीति में स्मार्ट मूव्स की बात होती है।
विडंबना देखो कि एक बिलियनियर वर्किंग क्लास बन गया और वर्किंग क्लास के लोग उससे आइडेंटिफाई करने लगे, और एक जो नीचे से ऊपर गई है वो इतनी इलिटिस्ट हो गई उनकी नजरों में कि वर्किंग क्लास ने कहा कि नहीं, ये नहीं चलेगा,
<laughs> हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं चलेगा।
बिलियनियर चलेगा, क्यों हमारे जैसा है, क्योंकि उसकी लैंग्वेज जो है ना थोड़ी गिरी हुई है,
हम्म।
एवरेज अमेरिकन वाली लैंग्वेज।
हाँ।
कमला की लैंग्वेज बहुत हाई, यस, कमला की लैंग्वेज बहुत हाई क्वालिटी है, इतना बढ़िया बोलती है, आधी चीज लोगों को समझ नहीं आती, आधे मुद्दे समझ नहीं आते।
फिलाडेल्फ, टिपिकल फिलाडेल्फिया।
ये भी एक है कि आप किस स्तर पे बोल रहे हो। देखो मोदी जी कैसे झारखंड में किस स्तर पे बोल रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि मोदी जी का स्तर गिर गया है, इन्होंने भाषा का स्तर गिरा दिया है।
नहीं नहीं, जिस जगह पे आप जाते हो उस हिसाब से बात करनी पड़ती है।
पर मोदी जी का है कि मैं कहूं कहां, मैं उसी स्तर में बोलूँगा।
बिल्कुल।
जो बात समझ में अगले को आएगी, जो उसकी समस्या है उसको और बड़ा करके दिखाऊँगा, तभी तो उसको लगेगा कि नहीं हमारे बारे में सोच रहा है।
हम्म।
सोच रहा है।
लेकिन इस बार ट्रंप के आने से ना उस किस्म के एप्रीहेंशंस नहीं है। जैसे पिछली बार जब आ रहे थे 2016 में
बहुत हड़कंप था।
वो हम लोगों को नहीं है।
तो ये था कि सर <laughs> कि मतलब न्यूक्स यार इस आदमी के हाथ में नहीं होने चाहिए बटन, क्या दबा देगा, क्या नॉर्थ कोरिया से ऐसा जाके भिड़ ना जाए। कितनी बार तो मतलब वो बिल्कुल ऐसी धमकी थी कि तू दबा मैं दबा रहा हूँ, लगभग उसी भाषा में भी, ज़बान भी लगभग उसी तरह की थी। इस बार ऐसा है कि चूंकि एक कार्यकाल देख लिया है तो ये ऐसा लोगों ने समझा है, एक्सपर्ट्स ने ये माना है कि डोनाल्ड ट्रंप प्रेशर पॉलिटिक्स के लिए उनके स्टाइल ऑफ डिप्लोमेसी है जिसमें वो धमकियों का इस्तेमाल करते हैं। He is not actually going to do anything. In fact वो दूसरों के वॉर से तो बाहर निकलने वाले आदमी हैं, वो अमेरिका फर्स्ट की नीति पे चलने वाले हैं। उनको कोई हासिल नहीं होता कि दूसरों के देशों में जाके घुसें और आओ तुम्हारी हम सुलह कराएं। वो इस ट्रेडिशनल अमेरिकन पॉलिटिक्स के अगेंस्ट हैं जो रही है, इसलिए वो चाहते हैं साहब अपने यहाँ फोकस करो, यहाँ इकॉनमी बेहतर करो, यहाँ महंगाई ठीक करो और यूक्रेन यूक्रेन से पैसा वापस खींचो। ऐसा है। तो ये <clears throat> वो वाले अप्रीहेंशंस नहीं है अब जो कि यार इस आदमी के हाथ में ये नहीं होना चाहिए,
यार एप्रीहेंशन को एप्रीहेंशन बोलते इसीलिए है क्योंकि उसका बहुत ज्यादा आधार नहीं होता।
हम्म।
एक ब्यूटी देखो चुनाव की कि ट्रंप वह कुछ भी बोल देता है, अगर वो जो वो बोल रहा है वो करे तो उसको उतने लोग वोट नहीं दें, लेकिन सुनने वाला जानता है कि जितना बोल रहा है ना
सही बात।
करेगा नहीं।
करेगा नहीं।
करेगा नहीं। कमला जितना बोल देती है उसी से लोग डर जाते हैं कि इतना तो बोल रही है, पता नहीं कर कितना देगी।
करेगी करेगी कितना?
ये भी एक भय है कि ये ये रेडिकल राइट आदमी है,
हम्म। हाँ
हाँ।
बकवास करने में रेडिकल राइट आदमी है, वो रेडिकल लेफ्ट नहीं है,
हाँ, मतलब डेमोक्रेटिक पार्टी लेफ्ट पार्टी नहीं है,
लेफ्ट पार्टी है, लेफ्ट मतलब
लेफ्ट पार्टी ही
मतलब
लेफ्ट लीनिंग है।
माना जाएगा यार।
हाँ, मतलब जैसे हमारे यहाँ कांग्रेस है।
हमारे यहाँ कांग्रेस थी ऐसी, लेफ्ट लीनिंग हुआ करती थी, अब तो लेफ्ट ही लेफ्ट है।
हाँ। हम्म,
तो ट्रंप की जो का जो डर दुनिया में भी, यहाँ पे भी लोगों को है, और कुछ डर अच्छे भी हैं, सही भी हैं, कि ट्रंप एक अनप्रिडिक्टेबल आदमी है,
कुछ क्या करेगा क्या कहेगा नहीं पता है आपको।
कुछ भी कर सकता है यार वो। दूसरा बिजनेसमैन है, डील मेकर है, कि कुछ दूंगा कुछ लूंगा।
हम्म। मस्क ने उसके लिए बहुत मेहनत की है।
हाँ, अमेरिका टाइप के देश जो होते हैं वो देने वाले देश होते हैं, बड़े लोग, बड़ी बात है, तुम भी लो थोड़ा, पाकिस्तान हाँ तुम सौ मिलियन डॉलर ले लो कभी, अभी चला लेना बाद में देंगे, इस टाइप का उनका है।
पैसा है।
वो इजिप्ट को चलाते हैं, कुछ गवर्नमेंट तो वही चलाते हैं ना, कुछ देश चलाते हैं वो।
हाँ।
ट्रंप वो वैसा नहीं है, जैसे यूरोप की सिक्योरिटी अमेरिका देखता है, अभी आया अभी बोलेगा पैसा दो,
हम्म,
हम्म।
नहीं तो अपना अपना देख लो।
जेन्युइन बात है कि यार तुम ये सत्तर साल से तुम लोग को हम प्रोटेक्शन दे रहे हैं, तुम्हारा हाँ क्या है?
फ्री में कुछ नहीं दूंगा, हमें क्या मिल रहा है?
तो उस हिसाब से देखो कि वो ट्रांजैक्शनल आदमी है, ये हम जानते हैं। इसका नुकसान ये है कि हमारे ऊपर भी बोलेगा,
हाँ, मतलब पिछली बार टैरिफ वॉर तो हुआ ही था ना, इस बार भी होगा वो ट्रेड वॉर तो होगा ही।
होगा ना, होगा होगा। तो एक बिजनेसमैन वहां पे बना दिया आपने तो वो बिजनेस की तरह बात करेगा। गुड न्यूज ये है कि हमारे यहाँ भी बिजनेसमैन टाइप का आदमी है, ये भी मुफ्त में कुछ नहीं करते, है ना। तो लेन देन में है तो अच्छा है, good sign for everyone, you know. देखो प्योर एविल में
हम्म।
और जो एविल नहीं देखते हैं उसमें फर्क यही होता है। इसके बारे में सबको पता है
हम्म, जैसा है दिखता है,
इसको क्या चाहिए। नेतन्याहू भी खुश कर देगा, एमबीएस भी खुश करेगा, और देखना किम जोंग उनसे पिछली बार मिला था, शायद इस बार भी मिलने चला जाए वो।
हम्म।
हाँ, इसको क्या है, इसको तो थोड़ा सा पॉम्प एंड शो चाहिए,
हम्म।
है ना। हाउडी ट्रम्प कर दो यहाँ पे, खुश हो जाएगा वो। ये पता है हमको कि हम रेड कारपेट बिछाए देंगे गहरा लाल तो खुश हो जाएगा।
उतर जाएगा उस पर वो।
हम्म।
It's a good sign. But इस बार वो वो गलतियां नहीं करेगा। पिछले बार उसने ऐसे ऐसे लोग चुन लिए थे ना जिन्होंने बाद में उसको धोखा भी दिया। इस बार वो एकदम सही आदमी चुनेगा, वो गलती नहीं करेगा जो उसने पिछले टर्म में किया, क्योंकि ये उसका इसका आखिरी टर्म है।
हम्म। हम्म।
तो he will pick men who he trusts and men who trust him blindly.
हम्म।
वो मजा आने वाला है, आप देखना। उसके पास टाइम है अभी, वो बहुत बढ़िया एडमिनिस्ट्रेशन
बनाएगा अपना।
बनाएगा अपना,
हाँ मतलब
पिछली बार आपको याद है कोविड टाइम में जो उसने बोला I want to kiss you, remember?
मजा आएगा। हाँ हाँ,
कोविड फैला हुआ है, आप डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, आप प्रेसिडेंट हैं, आपने मतलब एक हाँ
हाँ, तो ऐसे तो बहुत उदाहरण है डोनाल्ड ट्रंप की, अगर आप लिस्ट बनाए ना
अरे वो आदमी है।
लिस्ट ही लिस्ट है उसकी।
तो उस मामले में तो
पर इस मामले में देखिएगा एडमिनिस्ट्रेशन उसकी जो होगी, उसके जो लोग होंगे वो
हाँ।
आपको लगता है इनके एडवाइज़र जो होंगे सबसे बड़े एलन मस्क साहब ही होने वाले हैं, राइट
अच्छे होंगे, एकदम बिल्कुल होंगे।
लेकिन ये, ये
हैंड होगा वो।
एलोन मस्क बहुत पावरफुल आदमी है, अभी दुनिया का नंबर टू मान लो उसको,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
आपने
है तो नंबर वन, पर अमेरिका के राष्ट्रपति को उसके नीचे नहीं रख सकते।
हाँ
आपने वो स्पीच सुनी होगा जीतने के बाद, तो उसमें उन्होंने अपने स्ट्रेटेजिस्ट का जिक्र किया, कुछ को बोलने के लिए बुलाया स्टेज पर, है ना, क्रिस को, सूजी को, दो तीन लोग आए, थोड़ा थोड़ा बोल के भी गए, और एलॉन मस्क के बारे में उन्होंने चार पाँच मिनट अपनी स्पीच में खर्च किए।
हाँ। बिल्कुल।
मैं इमेजिन नहीं करता, मतलब कर सकता कि भारत में एक व्यक्ति चुनाव जीत कर आए और वो अपने देश के सबसे बड़े उद्योगपति के उद्योगपति के खुले समर्थन से आया हो, खुले समर्थन से, उद्योगपति बार बार उसके लिए ट्वीट कर रहा हो कि इसको जिताइए, फंडिंग दे रहा हो, तमाम तरीकों से हेल्प कर रहा हो, और उसके बाद जीतने के बाद हमारे यहाँ का प्रधानमंत्री किसी उद्योगपति को धन्यवाद दे।
हम्म
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये अच्छा या बुरा है, बट इंडिया में मैं इसको इमेजिन नहीं कर पाता हूँ कि ये कभी भी होगा, क्योंकि इसको एक अ, मतलब एक मतलब विपक्ष इसको बड़ी आसानी से क्रोनी कैपिटलिज्म के केस के तौर पर पेश कर सकता है कि साहब ये इनको कुछ दे रहे हैं तो ये इनको भी कुछ मिलेगा, गिव एंड टेक रिलेशनशिप होता है।
ना वो पॉसिबल भी नहीं है। घेर लेगा। वहाँ खुला खेल
बट अमेरिका में इतना कोई बड़ा इशू बनता हुआ देखा नहीं मैंने एलॉन ट्रंप के समर्थन को, और ना ही डिफेंसिव है वो।
अब अच्छी बात अच्छी बात नहीं हमारे यहाँ है तो वो अच्छी बात है या बुरी बात है ऐसा नहीं है।
हाँ। हम्म।
ऐसे ही हमारा समाज है अभी।
हाँ।
हम इश्क के उस मुकाम पर हैं अभी जहाँ पे ये सब पप्पियाँ झपियाँ पब्लिक नहीं कर सकते।
नहीं चलती।
हम्म।
करते तो लोग हैं ही पीछे पीछे लेकिन पब्लिक नहीं कर सकते।
हम्म।
We are at a different stage. वो लोग एक कैपिटलिस्ट प्रोग्रेस्ड डेवलप्ड वर्ल्ड है। और अमेरिका में खास करके एक बात देखना, अमेरिका की इस अपार सफलता और शक्ति का एक बहुत बड़ा कारण है कि वहाँ जो वेल्थ क्रिएटर्स हैं उनकी इज्जत है। हमारे यहाँ भी होनी शुरू हो गई थी, फिर ये बीच में लेफ्ट बहुत मजबूत हो गया और उन लोगों ने फिर से नहीं तो पहले जब हम लोग छोटे थे तो बहुत पैसे वाले लोगों को, धनी लोगों को धन पशु कहते थे।
दोनों शुरू कर दिया।
इनफैक्ट किसी की तमन्ना ही नहीं होती थी कि मुझे उसके जैसा बनना है। सबकी तमन्ना होती थी कि हम आईएएस ऑफिसर बनेंगे या वैज्ञानिक बन जाएंगे या राष्ट्रपति बन जाएंगे, जैसे मेरी राष्ट्रपति वाली ख्वाहिश थी। तो हम ये कभी नहीं सोचते थे कि हमें अमीर बनना है, ये भी एक अच्छी चीज है।
लेकिन हम अमीरों को जानते थे कि ये वाले बड़े वाले हैं, ये उनसे बड़े हैं।
पर सबसे घर मने मन घृणा होता था, दिल में हो सकता है बहुत इज्जत हो, लेकिन समाज में ये बोलना बहुत फैशनेबल था कि ये धन पशु हैं, ये कॉरपोरेट शार्क्स हैं, ये कैपिटलिस्ट माफिया हैं।
हाँ।
समझ रहे हो ना?
हाँ, मतलब नब्बे के दशक में मैं ये इमेजिन कर मुझे याद आ रहा है कि बल्कि जब बड़े हो गए थे दसवीं ग्यारहवीं में और कोई टीचर आए पूछे कि आप क्या बनना चाहते हैं बड़े होकर के, तो मुझे याद नहीं आता कोई ये कहता हो कि मैं इंडस्ट्रियलिस्ट बनना चाहता हूँ,
हम्म।
हम्म?
किसी ने नहीं कहा।
कभी नहीं।
एंटरप्रेन्योर बनना चाहता हूँ आप कहते हैं लोग, पर हाँ।
अब कहते हैं लोग तो वो धीरे धीरे सम्मान, चूंकि एक बात ध्यान रखना, हमको कभी कभी लगता है, और उसमें गलत या सही नहीं है, कि ये लोग अपने लिए पैसे बनाते हैं। जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन खड़ी करते हो तो देश के लिए करते हो, जब आप एक इंडस्ट्री खड़े करते हो तो देश के लिए करते हो।
हम्म। रोजगार मिलता है, तरक्की होती है।
आपका तो कहने को पेपर पे है ना, यही है। ज्यादा से ज्यादा क्या आप बहुत पैसे कमा लोगे तो मिस्टर अंबानी जैसी शादी का एक आयोजन कर लोगे, और क्या कर लोगे? पैसा खाया नहीं जा सकता, पैसा आपको हमेशा जिंदा नहीं रख सकता।
बिल्कुल।
तो आप जो इंडस्ट्री खड़ी करते हो वो देश की होती है, आपके नाम से भले हो, पर वो सब कुछ देश के लिए होता है। जॉब्स क्रिएट होते हैं, प्रोडक्ट बनते हैं, आपका मार्केट बड़ा होता है।
बिल्कुल।
आप उसको एक्सपोर्ट नहीं करते हो तो भी एक्सपोर्ट करते हो तो फॉरेन करेंसी आती है।
करेंसी भी आपकी।
अमेरिका में इन लोगों की बहुत इज़्ज़त है और लोग एस्पायर यही करते हैं कि can I create a company, corporation. और <coughs> दुनिया भर में हम देखते हैं कि यार जो भी खरीदो वो अमेरिकी होता है, जो भी, तो उसका कारण ये भी है कि उन्होंने उसको बहुत प्रमोट किया। हमारे यहाँ मनमोहन सिंह के वित्त मंत्री रहते हुए वो प्रक्रिया शुरू हुई, बखूबी चल रही है। और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं वो कांग्रेस अगर आ गई तो फिर उस सब रिवर्स हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये एक ऐसी
कांग्रेस तो कैपिटलिस्ट पार्टी है सर।
ये एक ऐसी रेल है थी, ये एक ऐसी रेल है,
मतलब नहीं नहीं, वो सत्ता में आएगी तो हो जाएगी।
ये हम जानते नहीं हैं।
हाँ पुराना इतिहास है कांग्रेस कभी भी, जब भी सत्ता में कांग्रेस रही है तो कैपिटलिस्ट ही रही है, विपक्ष में रहते हुए थोड़ा सा।
पुराना इतिहास अच्छा है। नहीं नहीं, कांग्रेस वो नहीं है ना, अभी अनटेस्टेड है वाटर, मैं क्लियर बोल रहा हूं, क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा कि ये गलत है।
अच्छा ठीक है, ओके, हाँ। हम्म।
राहुल गांधी की शिक्षा जो नई वाली है उसमें कुछ गलत है ऐसा नहीं है, या सही भी है ऐसा नहीं है। हम जानते नहीं है कि अगर वो सत्ता में आएंगे तो उनके जो अभी के विचार हैं वो इम्प्लीमेंट होंगे या नहीं होंगे,
वो कितने
हम्म।
क्योंकि अमेरिका में भी बहुत सारी चीज़ें बदल नहीं सकती। ओबामा क्या बदल दिए, भाष-, भाषण के बल पे वो आदमी इतना महान बना ना, <laughs> इसके अलावा कोई काम उसने नहीं किया है।
हम्म।
और वो समझो एक तरह से वापस आना चाहता था कमला के माध्यम से।
थ्रू हो गया।
हम्म।
उन्होंने बहुत अच्छा कमला को बैकअप रखा था।
अरे लगता था वही लड़ रहा है,
वही पीछे खड़े थे, हाँ।
हाँ।
तो जवानी में बन गया था प्रेसिडेंट, बुढ़ाया है नहीं ज्यादा, तो उनको लगता हाँ हाँ मतलब
हाँ।
बहुत फिट है।
डोनाल्ड ट्रंप से तो बहुत छोटा है ना, तो उसको ये होप है कि मैं फिर से आ जाऊं, पर नहीं हो सकता प्रैक्टिकली पॉसिबल।
हम्म। हम्म।
पर वो किया कुछ नहीं, बातें उन्होंने दुनिया भर की की, और पूरी दुनिया में उसकी इमेज के बारे में देखो आप, हर आदमी उसको एडमायर करता है।
हम्म।
क्यों?
क्योंकि अगर कोई एक कंपैरिजन है कि किसके समय में ज़्यादा बम गिराए गए हैं तो ओबामा उसमें आगे हैं अपने और आसपास के हम्म।
हाँ, क्योंकि वो वाक चतुर था। He did not walk the walk, ठीक है, He just
हम्म। Said things.
said things but nice things.
Hmm.
Democrats की ये बहुत अच्छी खूबी है, और इस देश में भी बहुत सारे नेता हैं जो इतनी अच्छी अच्छी बातें करते हैं कि मजा ही आ जाता है सुन के, कसम से।
हम्म।
पर वो बातें ही करते रहे तो अच्छा है।
हम्म। हमारे यहाँ मुझे तो अच्छा लगा कि रामदास आठवले जी की भी प्रतिक्रिया आई। <laughs> बोले उनके पार्टी का नाम रिपब्लिकन है। तो इस बात से मुग्ध हैं कि हम दोनों की पार्टी की एक सिमिलैरिटी, जैसे कई बार मैं भी कल्पना करता हूँ कि अमिताभ बच्चन और मुझ में क्या सिमिलैरिटी रही होगी कि वो इलाहाबाद की इस जगह से हैं तो वहाँ से भी मैं गुजरा, और सोच करके मुझे अच्छा लगता है, है ना, जो भी मेरे पसंदीदा हैं। तो वो एक मामूली समानता भी कैसे तार जोड़ देती है और आपको प्रसन्न कर सकती है।
हाँ, कांग्रेस के लोग इसलिए दुखी हो गए, उन्होंने देखा इलेक्शन में कि।
हमें दुखी होना या खुश होना है या कुछ भी नहीं करना है, अमेरिका का इलेक्शन है। उन्होंने देखा कि हमारी जैसी पार्टी कौन सी है, तो उन्होंने कहा हमारी जैसी तो बिल्कुल कोई नहीं है, ठीक है, हमारे झुकाव वाली कौन सी है? तो उन्होंने कहा वो भी कोई मतलब आपकी नीतियां और वहां के राजनीति की नीतियां एक जैसी नहीं है, तो हारी कौन है? अच्छा ठीक है, तो हम होते हाँ, कि मनस्थिति वाली बात होती है ना। तो आइडेंटिफाई करना बहुत है। बीजेपी के बीजेपी के लोग डोनाल्ड ट्रंप से आइडेंटिफाई कर रहे हैं,
रिलेट कर पाना। हम्म। हम्म।
हम्म।
क्योंकि विजयी रथ पे सवार है।
क्योंकि ये अखबारों में लिखा होता है कि वो राइट विंग है, और इनको यहाँ लोगों ने बोला कि तुम लोग भी लेफ्ट राइट विंग हो,
हम्म। और घुसपैठियों के खिलाफ बोलता है।
हाँ राइट विंग हो आप लोग।
हम्म।
बीजेपी राइट विंग पार्टी नहीं है,
क्यों?
नहीं, राइट विंग के कोई लक्षण तो है नहीं। राइट विंग तो कैपिटलिस्ट पार्टी होती है, जो पूंजीवादी पार्टी हो, इससे भयंकर सोशलिस्ट कौन होगा?
बीजेपी नहीं है?
हमारे यहाँ राइट विंग पार्टी एक है शायद, वो भी नहीं है, है ही नहीं। एक स्वतंत्र पार्टी होती थी,
हम्म।
है ना, वो उसके बाद कोई राइट विंग पार्टी नहीं हुई है। ये तो सामाजिक रूप से राइट है,
हम्म।
है ना, कि घुसपैठिया ये सब तो सामाजिक बात है ना। राइट विंग तो उनको बोलते हैं जो, तो राइट हमारे यहाँ कोई नहीं है, पर बीजेपी वालों को बोल दिया कि आप लोग राइट विंग हैं, कांग्रेस वालों ने बोला है, और उन्होंने भी अपने आप को आर डब्ल्यू कहना शुरू कर दिया है।
हाँ मतलब।
अंग्रेजी में अच्छा लगता है, एल डब्ल्यू नहीं सुनोगे कभी भी।
आठ
हाँ, उनको बोलते हैं लेफ्टली, लेली, लिबरल, ये वो, लेकिन इनको आर डब्ल्यू इन्होंने कर लिया है। तो अब उधर आर डब्ल्यू जीता तो इनको लगता है कि हाँ हम भी आर डब्ल्यू ए,
हम जीत गए। हमारे। <laughs>
हाँ चल रहा है ऐसे। पर अच्छा रहता है कि दूसरे के दुख सुख में दुखी होना, सुखी होना अच्छी बात है दूर से।
हम्म। जैसे एक तस्वीर, एक वीडियो सामने आया तेहरान से, एक छात्रा का वीडियो जिसको प्रोटेस्ट के तौर पर देखा गया कि वो हिजाब के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रही थी, उसने कपड़े निकाल दिए।
हम्म।
हालांकि ईरान का ऑफिशियल वर्जन, ये वेस्टर्न मीडिया का वर्जन है, ईरान का ऑफिशियल वर्जन ये है कि साहब वो लड़की जो है मानसिक रूप से ठीक अवस्था में नहीं है, तो उसको प्रोटेस्ट और उसके तौर पर ना देखा जाए। और वो एक क्या एक अपनी तरह का सिंगुलर केस था, ऐसा नहीं था कि ग्रुप ऑफ विमेन कोई प्रोटेस्ट कर रही थी।
हम्म।
बट उसको लेकर के बहुत बहुत अतिरिक्त बज़ नहीं बना कि एक ये स्ट्रॉन्ग सिंबल ऑफ प्रोटेस्ट है, जबकि मैं ऐसे उसकी सिर्फ विजुअल ऑप्टिक्स के बेसिस पे जज करता हूँ तो मुझे लगा नहीं कि वो कुछ बहुत प्रोटेस्ट के भाव से था, या पता नहीं, मतलब आप it's difficult to जज।
उसको मैंने, मैं अपनी तरह जैसे मैंने देखा, उसने प्रोटेस्ट करने के लिए कपड़े नहीं उतारे थे, उसका हिजाब ठीक नहीं था, पूरी तरह से कवर नहीं किया हुआ था, सरक गया होगा, तो उसको वहां पे सजा दी गई।
हम्म। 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 हम्म।
इससे वो गुस्सा गई कि मेरा इतना सा केश देख के।
अगर हमें डंडे मारोगे तुम तो
हम्म।
लो।
ये लो। और उसने अपनी जीन्स और टी शर्ट उतार दी और बैठ गई और नॉर्मल जैसे लोग कैंपस में चलते हैं वैसे चलने लगी।
हाँ।
लोग कहते हैं उसे मार दिया गया है,
ईरान का कहना है कि हमने mental health hospital mental hospital भेजा हुआ है।
वो मारते ही हैं, जान से शायद नहीं मारा हो, पर उसके साथ बहुत बुरा हुआ।
हाँ।
और भारत में कुछ लोगों ने इसको ये कह दिया कि तुम लोग भारत में ऑब्वियसली कुछ prominent Muslim women also including women prominent जो पत्रकार रह चुके हैं, जो बड़े बड़े लोग हैं, उन्होंने भी इसका साइड लेना सही नहीं समझा और ईरान की रिजीम का साइड लिया और कि ये कोई तरीका है, ऐसे घूमना क्या चाहते हो कि आपकी बेटियाँ भी ऐसे घूमें, इसका कौन समर्थन कर रहा है।
सो
वो ऐसे घूम नहीं रही थी,
वो अपनी गुस्से को बयां कर रही थी।
वो नहीं घूमती वैसे, वो वैसे वहाँ घूमती नहीं है, वो कॉलेज ऐसे नहीं आती, वो बस तंग आ चुकी है इस तरह के मिनिमम आज़ादी नहीं देने पर। आमिनी जो थी वो महसा आमिनी,
हम्म। मैं शाम हाँ।
उसकी जान क्यों चली गई थी? क्योंकि उसका भी हिजाब सरक गया था और उसको पीट पीट के मार डाला। आप इसको चॉइस बोलो कि नहीं, जिस हिजाब ईरानियंस की चॉइस है तो पहने, पर अगर किसी का सरक जाए और उसकी जान चली जाए या उसको पीटा जाए पब्लिक में, उसको यूँ ही निर्लज्ज बेशर्म कह के उस पर ताने कसे जाएँ पब्लिक में, तो यार बुरा तो लगता है। ये है कि अब वो लोग सांप की तरह वहाँ के नागरिकों को नागरिकों पे बैठ गए हैं। पिछली बार लोगों ने महसा के मृत्यु के खिलाफ, की हत्या के खिलाफ प्रदर्शन किया तो मर गए तीन हजार लोग, हजार बारह सौ महिलाएँ भी मर गई। तो इस बार उस तरह के उग्र प्रदर्शन नहीं हुए। और अभी ईरान में कुछ कंट्रोल भी लगे हुए हैं बिकॉज उनको इसराइल पे हमला करना है इत्यादि इत्यादि, तो हम उस तरह का प्रदर्शन नहीं देख रहे हैं। पर आप किसी भी समाज को ऐसे दबाकर नहीं रख सकते। महिलाओं के, सिर्फ महिलाओं का इशू नहीं है, वहाँ पुरुष भी गुस्सा है, क्योंकि ये बिल्कुल बेखौफ किसी को भी पीट देते हैं, किसी भी महिला को पीट दिया, तुमने ठीक से नहीं पहना, तुम सही से चल नहीं रहे हो, तुम्हारा तुम डांस कर रहे हो क्या।
कोई लिमिट होनी चाहिए।
बट ये जो जो पूरी डिबेट है ना तो चॉइस वाली, ये इतनी इंटरेस्टिंग और कॉम्प्लेक्स डिबेट है, क्योंकि इसमें फिर लोग अलग अलग तरह की कंडीशंस लेके आते हैं। अच्छा आप फ़र्ज़ करें कि ये एक चॉइस है, क्या आप इससे सहमत होंगे? फिर आप इसका जवाब सोचें। फिर वो एक और कंडीशन लेके आएंगे, फ़र्ज़ करें अब ये उसकी चॉइस है, क्या आप इससे एग्री होंगे?
हाँ,
फिर आप उसको अपनी जो सामाजिकता की,
सामान्य होता है कि फर्ज करें कि लोग नंगा घूमना चाहेंगे, घूमने दोगे क्या?
हाँ तो हाँ वही, वो अंत में वहीं जाके टिकती है।
हाँ, उसका जवाब है हाँ घूमने देंगे, देखते हैं कितना नंगा घूमता है लोग। फालतू का बात।
हाँ।
समाज एक जगह पे आ गया है, उसको इतनी अकल आ गई है कि कितने कपड़े पहनने चाहिए।
बिल्कुल।
ठीक है, भारत में तो आजादी है, कौन घूम रहा है बनियान में? गरीब से गरीब आदमी भी अपना पुराना मैला कुर्ता अपने डाल लेता है, फिर बस में कहीं जाता है। क्यों? वो इसलिए कि ये that is how societies work. ये एक अनरिटन रूल है, ट्रस्ट बेस्ड है। इस ऑफिस में आते हैं हम सभी ट्राउजर पहन के आते हैं ना, ट्रस्ट बेस्ड है। तो पर वो देंगे ऐसा कि नहीं मुझको जी में आया तो मैं कुत्ता काट के खाया, खाओगे क्या? अरे यार हाँ, किसके जी में आ रहा है? इन लोगों का इलाज एक ही है, ये जो तर्क देते हैं ना, इसकी कोई लिमिट ही नहीं है।
हम्म।
फिर तो आपकी लड़क बेटी कहेगी मैं बिकनी में ही बाजार जाऊंगी, जाने दोगे क्या? अबे मेरी बेटी है, तुम्हारे जैसे बेवकूफ थोड़े है। उसकी अपनी अकल है ना। नहीं करोगे क्या? ये अगर की बत्ती बनाओ,
<laughs> अगर की बत्ती।
और दिवाली जलाओ।
हाँ, अपने घर को पवित्र करो, अपने दिमाग को पवित्र करो।
ओ अकबर इलाहाबादी का शेर है कि बिठाई जाएंगी बीबियां कब तक पर्दे में, बिठाई जाएंगी पर्दे में बीबियां कब तक, बने रहोगे तुम इस मुल्क में मियाँ कब तक, हरम सरा की हिफाजत को तेग ही न रही, तलवार को बोलते हैं तेग, हरम सरा की हिफाजत को तेग ही न रही, तो काम देंगी ये चिलमन की तितलियां कब तक। <laughs> लेकिन इस हफ्ते एक और खबर आई।
चिलमन जो है ना, बहुत खूबसूरत शब्द है।
हम्म।
हम्म,
चिलमन का मतलब समझते हो?
इस चिलमन से वो झाके, इस चिलमन से वो झाके, लगा दो आग चिलमन में, न तुम झाको न हम झाको।
चिलम पर्दे को गाना भी था ना, ये जो चिलमन है दुश्मन है हमारी,
पर्दा। हम्म।
उसमें पर्दा नहीं है मीनिंग उसका, उसका मन चिल्ड है।
तो उसका क्या मतलब था फिर? चिल चिलमन
चिलमन तो दुश्मन ही होता है।
लेकिन छठ आज है क्या जब हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं? कब है?
कल है।
जब हम रिकॉर्ड कर रहे हैं अभी।
शाम का अर्घ्य दिया जाएगा
कायदे से कल ही खत्म होगा ना ये सुबह?
और कल सुबह का दिया जाएगा, क्योंकि डूबता सूरज डूबते डूबते कल देखना चढ़ जाएगा।
कल सुबह।
ये छठ का मूल मंत्र है।
हम्म।
डूबते सूरज को सलाम करते हैं,
हम्म।
क्योंकि वो कल उगेगा तो उसके सामने शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। आपके सामने अगर किसी का पतन हो रहा हो तो उस पर उसको इज्जत देने का, क्योंकि कल को वो फिर से उठ के खड़ा हो जाएगा तो याद रखेगा कि कौन कौन मजाक उड़ाइज था।
तो दिक्कत आएगी।
कमला दीदी,
<laughs>
वी ऑल रिस्पेक्ट यू.
वो देखा था आपने कि लोटस आएंगे, नहीं पोटस आएंगे पोटस जाएंगे, उसमें दो तीन प्रेसिडेंट दिखा दिए हैं, ट्रंप, बाइडन, है ना, फिर पर लोटस बना रहेगा।
हम्म पोटस।
तो उन सबकी तस्वीर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ। इस हफ्ते की जो मतलब छठ के साथ एक बुरी खबर ये आई कि Sharda सिन्हा नहीं रही।
हम्म
हाँ यार,
और मतलब उनकी आवाज़ बहुत ही, हाँ
छठ में ही जाना उनका अजब संयोग है, और इसको मैं कहो उनके लिए तो सुखद संयोग होगा।
हाँ,
क्योंकि उनके गाए हुए गीत छठ में ज़्यादातर
छठ उनके बिना अधूरा है।
बिल्कुल
मैं तो, मुझे तो याद ही नहीं है कि कब ऐसा छठ हुआ था कि सुबह मेरी नींद उनकी आवाज से न खुली हो।
गाए हुई गीत खुली हो।
ये तो उनकी आभा इतनी सुंदर है ना, बिंदी, वो बड़ी आंखें, और फिर वो पान थोड़ा सा लगा हुआ, उसमें फिर गाती हैं।
हम्म
और कभी भी जीवन में कितने भी कमर्शियल प्रस्ताव आए होंगे शायद उनके पास, कल्चर्ड रही और कोई भी गाने में हल्की भी
हम्म हम्म
अभद्रता
झलक होती है अभद्रता अश्लीलता की,
हाँ
नहीं करते।
तो उनके गानों में तो मैंने नहीं सुनी। बहुत गाने सुने उनके गाँव में तो यू कैन नॉट एस्केप.
हाँ
फिल्मों में भी दो तीन गाने जो उनके अच्छे आए, मतलब जो लोग अच्छे से जानते हैं, मैंने प्यार किया वो गाना, कहे तो से सजना तोरी सजनिया, या तार बिजली से पतले हमारे पिया, तो वो
हम्म हाँ हम्म हाँ या वो आवाज़ में ही एक, मेरे जो बहुत सारे नॉन भोजपुरी नॉन पूर्वांचली दोस्त, मतलब पंजाबी, हिमाचली, उन्होंने अगर भोजपुरी का कोई एक गीत सुना है तो वो Sharda सिन्हा का।
हम्म इन्हीं का सुना हो। हाँ हाँ
तो वो कई बार एक आध दोस्त कहता था कि यार वो लहंगी वाला सुनाओ, <laughs> वो बहंगी वाला,
हाँ हाँ
बहंगी बहंगी लचकत जाए।
बहंगी लचकत जाए वो सुनाओ, तो उस उसकी मधुर इतनी धुन है कि वो रह जाती है नॉन भोजपुरी स्पीकिंग लोगों के साथ भी। तो वो है उस इस हफ्ते का मेरा वीकेंड का टारगेट है कि मैं फिर से एक उनकी पूरी प्लेलिस्ट लाइन से सुनूं। इस हफ्ते Bibek Debroy का निधन हुआ, जो प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद में थे और उसके अध्यक्ष थे पद्मश्री।
हम्म।
लेकिन उसमें।
जिसकी चर्चा अधिक हो रही है, जो उन्होंने अपनी ऑबिचुरी वो लिख करके गए और वो इंडियन एक्सप्रेस में छपी, मैं उसको, उसका एक तर्जुमा, समरी थोड़ी सी पढ़ देता हूँ, फिर अपन उस पर थोड़ी सी बात करेंगे।
खुद लिख के गए।
<clears throat> उन्होंने लिखा कि बाहर एक दुनिया है, मेरे ना होने से उसको क्या ही फ़र्क पड़ेगा। एम्स के कार्डियक केयर सेंटर में, कार्डियक केयर सेंटर और एक निजी कमरे में एक महीने से ज़्यादा समय बिताने के बाद मुझे छुट्टी मिल गई है। मेरे लिए बाहरी दुनिया मेरे कमरे की एक खिड़की के एक हिस्से तक सिमट गई है। मैं बाहर की इमारत पर लगा हुआ एक पाइप देख सकता हूँ, एक बंदर हर सुबह रस्मी तौर पर जिसके ऊपर चढ़ता है। जैसा उनका लेख पढ़ करके प्रतीत होता है, उनकी पत्नी सुपर्णा के अलावा हरीश नाम का एक सज्जन है जो आखिर के दिनों में उनकी देखभाल कर रहे हैं। तो वो लिखते हैं कि चीज़ें हरीश से कमोड लाने की दरख्वास्त तक महदूद हो गई हैं, कभी-कभी बिस्तर तक गंदा हो जाता है। शर्म और विनम्रता के पैमानों से इतर कहा जाए तो बस मांस का एक टुकड़ा बिस्तर पर पसरा हुआ है। कभी-कभी व्हीलचेयर या अस्पताल की ट्रॉली में खिले हुए धूप, हरे पेड़ों पर चहचहाते पक्षियों और भीड़-भाड़ के बीच से गुजरते हुए मुझे एक इमारत से दूसरी इमारत ले जाया जाता है। बाहर एक ऐसी दुनिया है जिसका खुद में एक अस्तित्व है, मेरे ना होने से उस दुनिया को क्या ही फ़र्क पड़ेगा। उसके बाद वो कहते हैं कि सत्तर साल की उम्र में अगर मेरा निधन होता है तो उसको अपूरणीय क्षति कहना कितना ठीक होगा। और विचारों के बवंडर के बीच में वे एक पल को ये सब सोचना छोड़ देते हैं, कहते हैं ये सब सोचना बहुत कठिन है, बहुत जटिल है। उनकी मृत्यु से किस तरह की क्षति होगी ये सवाल वो खुद से भी करते हैं। वो लिखते हैं कि ये कोई सामाजिक क्षति नहीं है, बहुत ज़्यादा तो बिल्कुल भी नहीं, हाँ निजी क्षति मुमकिन है, लेकिन किसके लिए? मेरे बेटे स्नातक के बाद विदेश चले गए, अब वे भारतीय से ज़्यादा अमेरिकी हैं। सुपर्णा ही को व्यक्तिगत नुकसान होगा, ये किसी और के लिए मायने नहीं रखता। तो ये मतलब ये अपनी मृत्यु के चार या पाँच दिन पहले संभवतः उन्होंने अपनी ऑबिचुरी लिखी।
हम्म चार दिन पाँच दिन पहले।
हाँ, और कई लोगों ने ऐसा कहा कि वो देख पाए और समय पर लिख पाए इस बारे में। इसने जो आप कहते हैं ना रिलेटेबल बना दिया बहुत, जो ये लाइफस्टाइल है जिसमें एक व्यक्ति पद्मश्री से सम्मानित रहा, प्रधानमंत्री के लिए काम किया, प्रधानमंत्री ने उनके जाने पर ट्वीट किया तस्वीर लगा करके, वो व्यक्ति भी जीवन के आखिरी दौर में हमारे समय की पैदा की हुई सामाजिकताओं में उलझा हुआ और उनके सामने बेबस, अपनी उम्र के सामने बेबस, प्रकृति के सामने बेबस नज़र आ रहा है। और वो अपने उद्गार, अपने <clears throat> अपने जटिल इमोशंस को जिस तरह से व्यक्त कर रहा है, वो ऐसा लग रहा है कि पड़ोस में हमारे बगल में कोई अंकल रहते होंगे तो वो भी शायद इन्हीं चीज़ों से होकर के गुजरे होंगे जिनसे ये पद्मश्री व्यक्ति होकर के गुजरा। पढ़ करके आपको इसमें मतलब ये लगा कि ये मतलब इस इस ऑबिचुरी को, स्वयं लिखी गई ऑबिचुरी को पढ़ करके कुछ मतलब सैडनेस टाइप का फील आया आपको कि नहीं? This is sad.
I don't know exactly उसको सैडनेस बोलते हैं या नहीं,
मिस कहेंगे या नहीं? हाँ।
और उसके लिए जर्मन में कोई शब्द होगा।
हाँ, मिक्स ऑफ मेनी थिंग्स है वो।
हाँ, पर वो चूंकि उन उस व्यक्ति को मैं बहुत एडमायर करता था,
हम्म।
हम्म।
कारण कि वो इकोनॉमिस्ट थे, संस्कृत के विद्वान हो गए,
हम्म।
और उन्होंने एक तरह से जिम्मेदारी ले ली कि संस्कृत की जो के जो ग्रंथ हैं उसको अंग्रेजी में मैं ट्रांसलेट करूं।
हाँ।
ये सब भी करे किया।
हाँ।
प्रधानमंत्री के प्रधानमंत्रियों को सलाह दी,
हम्म।
और वो लिमरिक भी लिखते थे रोज, जो छपता था, है ना। तो आप लिमरिक को ना पोएट्री में बहुत इज्जत के साथ नहीं देखा जाता,
हम्म।
उसको कोई हाई आर्ट नहीं मानता, उसको कोई पोएट्री भी बहुत लोग नहीं मानते, साहित्य नहीं मानते, पर इस बात से उनको कोई फर्क नहीं पड़ा।
हम्म।
वो लिखते रहे।
वो रोज लिमरिक भी लिखते थे, कॉलम्स भी लिखते थे, दुनिया भर के लोगों को सलाह भी देते थे, संस्कृत के ग्रंथों का अनुवाद भी कर रहे थे, अन्य किताबें भी लिख रहे थे, किताबों के विमोचन में भी जा रहे थे। बहुत जीवंत आदमी थे, आदर्श टाइप के आदमी। उनका वो लिखा हुआ, बहुत दिनों से बीमार चल रहे थे, पर उनका वो खुद के बारे में अपने अनुभव का लिखा हुआ, वह व्यक्ति जो कि कृप शायद मृत्यु को सामने से देख रहा था और बेबस नहीं था,
हम्म।
इनफैक्ट निर्भीक था। और निर्भीक भी नहीं कहूंगा मैं, ये अननेसेसरी करेज वाली जो बात होती है ना, ब्रेवरी वाली, वो भी बेकार है।
हाँ, मतलब वो ये एक्नॉलेज तो कर, मतलब अपने आप को वो मांस का लोथड़ा और तो वो एक हम्म, हाँ मतलब यस, हाँ।
मैटर ऑफ फैक्ट, वही सच है। तो उसको समझना, ये भी समझना कि हमारे जो रिश्ते हैं उसकी क्या क्या हदें हैं। बेटा बेटी हैं तो बाहर हैं
बाहर है।
और उनकी जिंदगी अब अलग है, आ जाएंगे। उन्होंने लिखा भी कि फोन कॉल पे कभी कभी आ जाते थे, अभी अंतिम संस्कार में हो सकता है आ जाएं, लिखा था ऐसा उन्होंने। ऐसा ही होता है, लोग बोलते नहीं है ऐसा, पर उन्होंने बोला।
उन्होंने एक्सेप्ट किया चीज़ों को।
आई थिंक एक्सेप्ट भी नहीं बोलेंगे, एक्सेप्ट शब्द भी नहीं है, एकदम मैटर ऑफ फैक्टली कि this is how it is. आप अपने अपने संबंधों को, अपने अपने जीवन, उन्होंने ये भी कहा कि भाई मेरे मेरे चले जाने से कोई अपूर्णीय क्षति नहीं होने वाली होगी क्या, ये डिबेटेबल चीजें हैं। आपको लोगों को लगता है कि भाई फलाना चले गए तो वो अब who will fill his shoes, है ना, वो क्या बोलते हैं, वैक्यूम छोड़ के चले गए।
हम्म।
ऐसा होता रहता है। इन्होंने उसको बहुत लाइटली लिया है। तो पूरा जो उन्होंने जो लिखा है, जो एक्सप्रेस ने छापा उनकी मृत्यु के बाद, वो अद्भुत एक्सपीरियंस इसलिए भी था कि उसमें एक बहुत हेवी लाइटनेस थी, बहुत हल्के तरह से भारी पड़ रहा था हम पर पढ़कर।
हम्म।
तो एक वो अद्भुत एक्सपीरियंस रहेगा वो पढ़ना।
जबकि आप उसको पढ़े ना तो उसमें कोई भाषाई कौशल दिखाने की कोई आग्रह नहीं है, क्योंकि बहुत सिंपल सिम हाँ सिम नहीं सीन्स भी बहुत सिंपल हैं।
लेमन लैंग्वेज की तरह उन्होंने लिखा है।
जैसे वो जैसे चिड़िया अगर चहचहा रही है जो उन्होंने मेंशन किया है ना कि हरियाली है, तो वैसे ही लिख दिया है, उसमें कोई मेटाफर खोजने की कोशिश नहीं है, बट वो हिट करता है ऐसे।
हाँ, उसमें कोशिश कुछ भी नहीं है।
हाँ।
बेहतरीन बात यही है कि वो शायद उतनी शक्ति भी नहीं होगी उनमें उस वक्त कि वो सोचने, उसमें कोई शक्ति ढूंढने का प्रयास करें, पर उन्होंने जैसे अपने आप को व्यक्त किया
हम्म।
हम्म, एक बिल्डिंग से दूसरे बिल्डिंग जाना और परेशानी
और मृत्यु के बारे में, खास करके स्वयं की मृत्यु के बारे में इतनी सहजता से और पूरे उसके भौतिकता को
हो। हाँ।
सामने रखकर ये बता दिया कि it is part of life. और हम ये कभी नहीं सोचते कि death is part of life. हमको लगता है कि लाइफ अलग है
डेथ अलग है।
और डेथ अलग है। सिर्फ है कि it is as natural as being born.
True.
जन्म लिया जितना नैसर्गिक वो है उतना ही नैसर्गिक है मृत्यु का हो जाना।
बहुत पहले ना मैं एक कस्बे में रहता था, शाहबाद उसका नाम है, रामपुर ज़िले में। वहाँ पे एक फ़कीर आता था, उसके हाथ में वैसा एक झुंझुना होता था जो बच्चों का नहीं होता, जिसमें बीच में पकड़ने की जगह होती है और दोनों तरफ गोल गोल बने हुए हैं और अंदर उसमें चीज़ें बजने वाले की।
हम्म।
तो वो जो गाता था उसका मुझे सिर्फ इतना ही याद है, उसकी एक लाइन ये थी कि ये है जीवन और ये है मौत, और वो बजाता था, ये है जीवन और ये है मौत। वही इट्स कनेक्टेड, मतलब अलग नहीं है, दूसरा यंत्र नहीं है, वो एक ही यंत्र में है।
एक लाइन है जिंदगी और मौत के बीच में।
कुल्लू नफ्सिन जायकतुल मौत,
हम्म।
सबको चखना है।
मौत का मजा।
कुल्लू नफसिन, मेरा नाम है इसमें इसीलिए मैं पूछ रहा
जायक नहीं, हाँ, जायकतुल मौत
कुल्लू जायकतुल मौत।
ज़ायकातुल मौत।
ये आयत है,
हर जिंदा चीज को मौत की मजा
चखना है।
चखना है।
हमने Teen Taal में कहा था कि सिक्के के दो पहलू होते हैं,
तीन।
तीन होते हैं। जीवन के तीन पहलू होते हैं।
हम्म।
सिक्के का पहला साइड टेल जो है वो जन्म है और दूसरा साइड हेड जो है वो मौत है।
हेड हाँ।
जो बीच में है आप
पतला सा।
वो जीवन है जीवन है वो।
वही जी रहे हैं। ब्यूटीफुल।
बहुत अच्छा।
मैं कभी भी इससे बिल्कुल नहीं घबराता हूं कि Jaun Elia ने कहा था कि कितने दिल दिलकश हूं मैं,
हम्म। हाँ हाँ क्या सितम है कि हम्म, कि हम लोग भी मर जाएंगे।
क्या सितम है कि हम लोग मर जाएं।
हम्म,
ये this idea that it will happen as naturally, मैं नहीं मरूंगा तो कोई जन्म कैसे लेगा,
हम्म,
ये भी जरूरी है। दूसरा बात, तो कोई मानने को तैयार ही नहीं है। इसके चलते दुनिया में इतने रिलीजन पैदा हो गए। अगर मृत्यु नहीं होती तो कोई रिलीजन, कोई ईश्वर की आराधना नहीं होने वाली थी इस दुनिया पे। ये सब जितनी आइडिया आया ना कि किसने बनाया, कौन पालनहार है, कुछ नहीं होता। सिर्फ एक ही सवाल था, कोई मर गया तो लोगों को लगा कि अबे वो है किधर गया, तो एक्सप्लेनेशन नहीं था लोगों के पास।
किधर गए?
तो लोगों ने कहा चूंकि वो कौन पूछता है, नियर एंड डियर वंस पूछते हैं ना कि कहाँ चले गए, तो उनको कि नहीं वो अच्छी जगह गए,
हाँ।
हम्म। तो आई हेवन और उसका
उनको ढाढ़स भरोसा
हाँ
आइडिया।
दिलाया जाए।
नहीं नहीं इससे बेटर जगह पे है। बच्चे को, बच्चे ने सिर्फ ये नहीं पूछ लिया अगर बेटर है तो हम क्यों नहीं चल रहे। पर उसके बाद से उसके बाद से डिस्क्रिप्शन शुरू हो गया कि ये वहां जाना है, तो फिर हुआ कि नहीं सब चले जाएंगे तो वो अच्छा कैसे लगेगा।
कहाँ चले गए?
फिर हुआ कि नहीं हम लोग जाएंगे वो लोग नहीं जाएंगे, समझ रहे हो ना।
हम्म,
तो फिर ये हो गया, तो फिर उसके बाद से झगड़ा शुरू हो गया
फिर अलग धर्म बनाए।
हम्म,
और यहीं पे एक दूसरे को भेज रहे।
हम्म।
सारा लफड़ा सिर्फ एक ही घटना का है, मृत्यु।
मृत्यु।
कुत्ता भी मरता है, कौवा भी मरता है, शेर भी मरता है, डायनासोर तो रहे ही नहीं, लेकिन एक मृत्यु ने जो है ना नाच नचा रखा है। और मर के कोई वापस नहीं आया आज तक, कोई मर के वापस नहीं आया। <clears throat> सिर्फ राधा मोहन अग्रवाल की वाइफ के वो ओनली कमबैक एक्सपीरियंस जो मैं जानता हूं।
पूनम पांडे।
वो तो झूठ बोली थी। राधा मोहन अग्रवाल के क्या हुआ था, उनकी वाइफ बनारस के थे, बनारस के नहीं थे, बनारस में एयरपोर्ट के पास के थे, मतलब प्रॉपर बनारस के नहीं थे, बाबतपुर साइड के थे।
बाबतपुर हाँ।
तो उनकी पत्नी चल बसी हार्ट अटैक में।
तो सब लगिस लगे पूरा जो होता है। तो अपने बनारस से आए थे भैया व्योमेश शुक्ल जी, उन्होंने बताया भी था एक का कोई टकरा के जो याद है वो
क्या?
लेके जा रहे थे।
हाँ हाँ हाँ। अरे अबे हमरे में जान रहला अबे।
<laughs> वो ज़िंदा हो गया था।
खोल साले खोल।
<laughs> तो वो मैदागिनी तक, मैदागिन करके एक चौराहा है, वहाँ तक अल्लाह उसको कमांडर पे, और वहाँ से कंधे पे ले जा रहे थे मणिकर्णिका।
हाँ बनारस का। मनकन के घाट है।
तो गली है लास्ट में थोड़ा बहुत, वहाँ पे पान, एक पान वाला है और उसके दुकान से, और चाय चाय पान दोनों है, उसके दुकान से पानी निकलता है, नाली में नहीं जाता है, नाली है दूसरी तरफ़।
हाँ। सकरी गली है। जी जी।
तो सड़क क्रॉस करके, जो बनारस का नियम है कि जब सड़क पे पानी रहेगा गोबर रहेगा, तो वो लोग ले जा रहे थे उनकी शव को, अर्थी को ले जा रहे थे वहाँ।
अर्थी को।
तो गोबर था, पानी था, डेडली कॉम्बिनेशन,
फिसले।
फिसल गए, फिसल गए। अग्रवाल साहब की पत्नी उठ गई, उठ गई वहीं पे। <laughs> खोलो खोलो खोलो, मार दी लस मार। तो वो आ गई वापस। I think कि वो हार्ट अटैक नहीं था, कोई मोमेंटरी जो होता है ना, कोई लंबा कोमा टाइप का उनको चोट वोट लगा होगा, उस टाइप का था।
हम्म।
पर
ऐसे ताबूत बाद में डिज़ाइन किए गए वैज्ञानिक जो मेक श्योर करते हैं उसमें डालो आप तो बताते हैं हाँ मर ही चुका है बंदा।
हम्म ऐसा होना चाहिए यार।
हाँ हाँ।
तो फिर तो वो तो जग गई और गई, और उसके बाद सात साल ज़िंदा रही। <laughs> सात साल पहले ही उनको निपटा रहे थे
वो तो भला हो गोबर का।
ये देखिए बनारस मोक्ष और मुक्ति
दोनों।
दोनों है।
मतलब आप गोबर और पानी ना होता तो उसकी उपयोगिता तो है ही।
हाँ तो
सात साल बाद वैसे जब टाइम होता है आदमी का वैसे चल बस, और सेम प्रोसेस।
चला जाता। फिर वैसे ही फिर
<laughs> मैदाग्नि से कंधे पे लिए शव को,
लड़के सब गोबर ढूंढ रहे हैं नीचे।
सब जा रहे।
इस बार नहीं चाहिए
जैसे पान दुकान आया, अग्रवाल साहब बोले देखना रह बच के, फिर वही फिसल मत जाना कोई। इस बार उन्होंने इंश्योर किया।
कि इनको बेच के रहेंगे।
आज हम
तो मृत्यु पे हंसना जो है ना,
हंसना ही चाहिए और क्या।
लाजमी है अगर आप जिंदा हैं तो, क्योंकि एक दिन आपकी मुलाकात नहीं होगी।
हाँ।
बहुत लोग कहते हैं कि आई विल रिग्रेट समथिंग, यार मैं रिग्रेट करूंगा कि मैं ये नहीं कर पाया, इसलिए मैं ये करके मरना चाहता हूँ। अबे मरने के बाद आदमी रिग्रेट करता ही नहीं है। <laughs> टेंशन ही नहीं लो, आप कुछ नहीं करोगे, आप तो दुखी भी नहीं होगे अपने मरने पे।
हम्म।
आप कुछ, आपने क्या क्या नहीं किया ये सब सोचने का आपके पास फैकल्टी नहीं रहेगा, तो कुछ नहीं होगा। तो most tension, tension free thing, thing to do.
हम्म।
आएगा तो देख लेना, जैसे डॉक्टर देबरॉय ने देखा और लिखा और सबको बता दिया कि मांस का लोथड़ा हुआ जो फंक्शनिंग है, पर ओला का स्कूटर है भाई साहब,
कभी भी फट सकता है।
मृत्यु के बारे में ये संक्षेप में दो शब्दों की फिलॉसफी या ज्ञान आएगा, देख लेना। <laughs> सिंपल। आज हम
उसके बारे में वरी नहीं करने का।
हम्म, हाँ वही खिलेगा तो देखेंगे।
हाँ, क्योंकि लोग पूरी दुनिया में ना ये मान लिया है कि डिजीज हो जाना, मर जाना, ये सब गलत चीजें हैं,
हम्म। तो जाओगे कैसे?
ये सब नॉर्मल है। डिजीज हो जाना, बीमार पड़ जाना, कमजोर हो जाना, मोटा हो जाना, दुबला हो जाना, खांसी हो जाना, और किसी का बूढ़ा हो जाना। बुढ़ापे से लोग डरते हैं, जिम जाने लगते हैं मेरी उम्र में कि अब तो आई विल, और फोटो भी डालते हैं बिफोर एंड आफ्टर कि हाँ, ये होता है if I can do it you can do.
हम्म। बुढ़ापे में दो चीज़ लोग ज़रूर करते हैं।
अबे बेवकूफ, अपना देख ले, दूसरों को क्यों प्रेरित कर रहा है।
नहीं, ये है मिड लाइफ क्राइसिस जो होता है, सबसे पहले आदमी जिम ज्वाइन करता है और बुलेट ज़रूर खरीद लेता है।
हाँ, गिरता भी है उससे।
और गिरता रहेगा लेकिन फोटो डालेगा कि
जस्ट टू लुक यंग।
हाँ, कुछ लोग ये सॉल्ट एंड पेपर का फायदा भी उठाते हैं कि देखो मैं ओल्ड हूँ, मेरे मसल देख के तुमको नहीं लग रहा था पर मैं ओल्ड हूँ।
हम्म।
<laughs> अबे तुम्हारे मसल से भी तुम ओल्ड दिख रहे हो, ओल्ड ही है चाचा। तो गजब,
आज हम आ,
कितनी दिलकश हो तुम और कितना दिलजू हूं मैं, क्या सितम है कि हम लोग मर जाएंगे।
हम्म, दिलजू क्या है शब्द? हाँ वही शब्द।
आर आई पी कुछ लोगों ने Bibek Debroy को बोल दिया था, हाँ, फिर कुछ लोगों ने कहा कि आर आई पी नहीं होता है, वो आदमी जला दिया गया है, जाएगा तो संभाल लें।
हम्म,
इसको भी लोग सीरियसली ले लेते हैं।
हम्म,
ये जो आर आई पी लिख रहा है उसको फुल फॉर्म पता ही नहीं है, वो तो ओम शांति का अंग्रेजी समझ रहा है वो।
हम्म, हाँ।
ओम शांति क्या करे?
हाँ।
हाँ। आज हम बात करेंगे आलस्य पर और हमने सीज़न वन में खांचा सोचा था शुरू के दो चार एपिसोड में कि कभी आलस्य पर बात की जाए।
हाँ यार।
सीज़न सीज़न टू के सतहत्तरवें एपिसोड तक आ गए हैं और अब सोचा है कि फाइनली बैठो यार सुना रहे हैं करेंगे अभी बात।
आज तक आलस में ही रहा ये
तो आलस्य का अपना जो वांग्मय है <clears throat> या ये कहें कि आ, मतलब मैं इसको दूसरी तरह से भी देखता हूँ कि अतिरिक्त हार्डवर्क के पीछे ना भागने का जो वांग्मय है।
वो आलस्य नहीं होता है।
हाँ ठीक है मतलब दोनों पे आज बात करेंगे मतलब आलस्य पे भी करेंगे और ये कि यार जी तोड़ हाड़ तोड़ वर्कहोलिक हो जाएँ जो उसकी एक दूसरी तरह की एक्सट्रीम अवस्था है उस उस पर भी आज बात करेंगे।
हाँ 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 हाँ।
आ, दूसरा बिजार खबर है मेरठ में पार्टी में जाने की तलब लगी कुछ वर्दीधारियों को तो उन्होंने एक पूरी स्क्रिप्ट रची इसकी लेकिन एक उसमें मिस्टेक हो गई भारी ब्लेंडर हो गया तो पकड़ में आ गए। <laughs> अंत में प्रिय तीन तालियों की चिट्ठियाँ हैं। Teen Taal देख और सुन रहे हैं आप Aaj Tak Radio पर ताऊ खांचा और सरदार के साथ। <coughs> खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है।
दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री श्री केजरीवाल जी का स्वागत है Teen Taal में।
<coughs> मुझे वो एड्रेस चाहिए कहाँ कहाँ गए थे वो नेचुरोपैथी कराने।
बेंगलोर गए थे ना वो?
पूरा एड्रेस चाहिए मतलब प्रॉपर।
ले लेना दे देंगे वो।
अच्छा वो तो मैं मैं दे दूँगा।
अच्छा ठीक। तो इस बार हम करेंगे आलस्य पर बात और आलस्य का एक रेफरेंस बचपन में जब राजू श्रीवास्तव को सुनते थे और उन्होंने एक सेट बनाया था जिसमें एक न्यूज़ पढ़ने का आदमी आ गया एकदम कंटाला हुआ।
हम्म।
अरे बैठो अभी सुना रहे हैं। कहाँ जाओगे? संडे तो है।
आज आलस वाकई में चढ़ा हुआ है यार मुझ पे भी।
हिमाचल से बस आई एक वहाँ एक बस यू टर्न ऐसे लिया खाई में गिर गई। आप लोग जैसे हम अपने अपने you know faces में कुछ लोग की तो स्थायी अवस्था हो जाती है आलस्य की काश मेरी हो पाती मैं चाहता हूँ कि हो जाए। और ना होने की वजह से ताने भी सुनता हूँ। पर सप्ताहांत के के कुछ फेजेस होते हैं जिसमें मैं अति आलसी हो जाता हूँ। लोग कहते हैं कि तुम क्या करते हो तो मैं बोलता हूँ कि मैं क्रोकोडाइल की तरह पड़ा रहता हूँ। आमतौर पर हाथ भी वैसे ही फैला करके।
हम्म।
मुझे बहुत पसंद है आलस मचाना जो शब्द है। आलस के साथ ये भी है कि आलस, लोग कहते हैं आलस करते हो तुम।
हम्म।
आलस मुझे लगता है कोई क्रिया नहीं है। मतलब जब आप कुछ नहीं करते हैं तो आलस्य हो जाता है है ना?
आप कर नहीं सकते।
तो आलस किया नहीं जाता, जैसे दाढ़ी बढ़ाई नहीं जाती, कटाई जाती।
मुझे तो लोग मैं जब लेटा रहता हूँ तो मैं आलस्य में जब लेटा रहता तो मुझे कहा जाता है, वो कहते हैं बहुत आलस कर रहे हो।
आलसी की तरह पड़े हुए हो।
आलस कर रहे हो तो वो लगता है कि नहीं, अगर कर रहा होता तो आलस ही नहीं होता, मैं कर ही नहीं रहा होता हूँ।
हम्म। हाँ। आप हैं वैसे थोड़े बहुत आलसी?
नहीं यार।
हाँ आप लगते नहीं हैं मुझे आलसी।
और दूसरी चीज़ कि आज लेकिन आज पता नहीं कहाँ का चढ़ा हुआ है कि मुझे जमाई आ रही है तो उसको आलसी तो नहीं कहेंगे इसको
ये एक ऐसी चीज़ है ना, अगर आप <coughs> ऐसे देखें प्रकृति से, हाँ मतलब आप devices, inventions in science technology को किनारे कर दें और मनुष्य के आलस्य को प्रकृति के सापेक्ष रख करके देखें, तो ये ईश्वर का वरदान इस लिहाज से है कि आप किसी भी और पशु पक्षी को, ज़्यादातर को, मतलब 99% को आलसी नहीं पाएंगे।
रिलेटेड है। हम्म।
ये हमारी अपनी ईजाद की हुई लग्जरी है, है ना। मतलब कुत्ता अगर लेटा भी होता है तो वो आलस में नहीं होता है, वो बहुत चौकन्ना होता है।
नहीं कुछ जानवर होते हैं आलसी पांडे वगैरह हाँ।
बहुत मतलब पांडा वांडा की आप बात करोगे तो ठीक है, वो एका दुका,
कोई भी देखो जो काम करते हैं वही आलसी हो सकते हैं। जानवर आलसी क्यों होंगे?
क्योंकि कुछ करते नहीं है तो।
नहीं यार।
वो आल वो नॉर्मल होते हैं।
हाँ
मनुष्यों ने अपने आप को विभिन्न सात दिनों में बांट कर हमने अपने आप को
हाँ हाँ
बिज़ी रखा हुआ है।
बिजी रखा हुआ है कि ये का दिन काम के हैं, इस दिन ये
हाँ। I am working, I am working very hard, I am relaxing, I am having fun, I am detoxing.
hmm. और आलस आलस के लिए फिर छुट्टी दे दी जाती है कि घर पे जाके आलस आलस मना मचाओ।
हम्म हम्म। पर जैसे आप मतलब इनको <coughs> पांडा का जिक्र किया आपने, <coughs> पांडा ऐसे कभी देखा है आपने जू में?
हाँ।
हम्म। पांडा को देखते ही ऐसा मतलब मुझे ही लगा शुरू से कि यार
जू में ही दिखते हैं
पांडा जू में है।
हाँ मतलब हमारे हम्म मंदिरों में
या मंदिरों में।
पांडे पांडे जो होते हैं। <laughs> बनारस जाओगे तो आप
पंडे जो होते हैं,
या घाटों पे? हाँ
घाटों में बनारस में जाएँगे आपको बहुत मिलेगा।
हाँ, जहां भी हो।
यार ये हल्का सा कॉमा लगाते हैं ताऊ।
अभी एक अभी एक बड़ी अच्छी खबर आई थी ताऊ चाइना हदी मचा के रख दिया।
हाँ,
हम्म, हाँ वो कुत्ते को पांडा बना रहा है।
उसने कुत्ते को पेंट करके पांडा बना के रख दिया रहे वो लोग।
अरे तो बच्चों के प्रेशर में पांडा जो था जू में ना, उसकी मृत्यु हो गई।
भौंका तो पता चला। हाँ।
हम्म।
हाँ
अब बीच में सैटरडे पड़ गया, संडे पड़ गया, तो बच्चे आते हैं डिसअपॉइंट होके क्या जाए, छोटे छोटे बच्चे, उनको क्या पता कि ये जय पांडा है कि बैजनाथ पंडा है। हाँ, उनको क्या पता।
उन्होंने कुत्ता पेंट वेंट करके टांग दिया वहाँ पर बैठा दिया मतलब।
पांडा को देखो ना, मैं तो उसके वीडियो भी देखता हूँ तब भी तो ऐसा लगता है कि यार आवा दोनों लोग कडल करके सोई जाए, है ना।
बहुत क्यूट है।
मतलब उसके नेचुरल वही है कि आओ यार जरा मचा दिया जाए इधर हम।
बहुत खूबसूरत।
बहुत।
हाँ
वो इसके लिए बदनाम है। बाकी जो है, जो जानवर होते हैं वो प्रजनन के लिए जाने जाते हैं, है ना। कुत्तों को पकड़ पकड़ के स्टेरिलाइज किया जाता है। एक वही है जिनको उसमें भी आलस है,
हाँ
उनको, हाँ, उनको फिल्में दिखाई गई उत्तेजक कि भाई आपकी जनसंख्या घट रही है यार, आप लोग
हाँ।
कुछ करो।
कुछ करो, आप पारसी हो क्या? लेकिन नहीं, उन्होंने कहा कि नहीं, आलस्यम।
नहीं हम नहीं सुधरेंगे।
हालाँकि संस्कृत में लिखा हुआ है आलस्यम ही मनुष्यानाम शरीरस्थो महारिपु। संस्कृत में लिखा है तो भारत में लोगों ने पढ़ लिया, मतलब भी समझ गए, इतने सारे हो गए। चाइनीज़ में होता तो पांडा जो है वो डेंजर स्पेसी नहीं होता।
मैंने वैसे अपने एक दोस्त से पूछा कि सच्चा आलसी कौन है, तो तू बता। कह रहा मैं हूँ। मैंने कैसे? कह रहा मुझे उल्टी आती तो मैं करता नहीं हूँ। <laughs> मैंने कहा मतलब यार ये तो नहीं रियलिस्टिक नहीं। बोले नहीं सच में मैं शौच के बाद सिर्फ बायां हाथ धोता हूँ।
ये आलसीपना नहीं है।
<laughs> ये तो हाँ ये तो
नहीं, आलसी बनाई है। मुझे मेरे दोस्त ने, हम लोगों का कंपटीशन हो गया, वह सब अपने अपने कि मैं सबसे बड़ा आलसी हूँ तो कारण बता रहा है।
हम्म, हम्म,
तो मेरे को भी पूछा तुम कैसे बोल रहे हो तुम सबसे बड़े आलसी हो, क्या कारण?
हम्म,
दस कम दो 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 रीजन तो बताओ। तो मैंने कहा कौन देता है अभी,
क्या?
कौन देता है रीजन उजन। तो
आलसी को कोढ़ी भी कहते हैं।
नहीं मैंने अपने वही जो आलसी दोस्त उसको मैसेज किया कि यार परिश्रम से सफलता मिलती है और वे लोग जो सोते रहे वे खोते रहे, किंतु जिन्होंने परिश्रम किया वे सफलता का ना, मतलब एक लंबा सा मोटिवेशनल मैसेज।
हम्म।
साले का दो दिन बाद जवाब आया, उसमें भी लिखता ओके।
आलसी है।
<laughs> मैंने कहा यार कुछ तो
हमारे तरफ़ कोढ़ी कहते हैं आलसी को भी।
वो गाली है आलसी लोगों के लिए।
हाँ हाँ बहुत कोढ़ी आदमी है।
हाँ मतलब ये वैसे तो डिसीज है।
कोढ़ी जो है वो कुष्ठ रोग जिनको
हाँ हाँ
हाँ कुष्ठ रोग होता है
होता है उनको वो मानते हैं कि भाई वो काम नहीं कर सकते,
हाँ हम्म
इसलिए उसको
तुम काम नहीं करना चाहते
करना हाँ हाँ।
हम्म कोढ़ी।
इसलिए तुम कोढ़ी हो।
पर जैसे मैं सोचता हूँ कि आलस्य ने ऐसा नहीं कि हमें कुछ हासिल नहीं कराया। अगर आप सोचें तो जेम्स वाट जब बैठ करके वो कुकर के ढक उसका ढक्कन उठता हुआ भाप देख रहे होंगे और कितनी बार उन्होंने भाप देखी होगी उसको उठते हुए तब।
हम्म तब जाके ट्रेन का इंजन बना रहे हैं।
हाँ हाँ वो इस तरह के बहुत अलग किस्म का आलस्य चाहिए ये करने के लिए वो। और आलस्य बिल्ली के छीके से क्या भाग फूटता है, से छीका फूटता है जो भी।
बिल्ली के भाग से छींका उठता है, भाग तो सबके फूटे हुए हैं ऑलरेडी।
फूटे हुए।
तो वो हुआ ना ये कहीं ये कथा प्रचलित है कि एक आलस आलसी था तो बहुत उसकी पत्नी परेशान रहती थी और रोज़ उसको ताने देती थी। तो एक दिन उसने घर से निकाल दिया कि जाएं आप और कुछ कमा करके लाएं, आप कुछ भी लेकर के आएँ, कुछ अर्जित करें और लाएं तो मैं बैठ कर खाने से अच्छा। तो वो गया, उसको कहीं मरा हुआ सांप दिख गया, वो लेकर के आया, सोले कि यही दे दूंगा मैंने, ये मारा है।
हम्म।
तो उसने वो दे दिया अपनी पत्नी को। पत्नी को लगा कि ये देखो फिर से यही किसी काम का नहीं है। अंदर उसने गुस्से, ऐसे गुस्से में ऊपर उसको फेंक दिया, घर की छत पे जाके वो सांप पड़ा।
एक बाज ऊपर से उड़, बाज दफे ऐसा भी होता है कि बाज वहाँ पे उड़ रहा था। वो बाज कहीं से आ रहा था, उसके चोंच में सोने का एक कंगन था। उसे लगा कि नीचे भोजन है, तो उसने भोजन उठाया, आभूषण छोड़ा और चला गया।
ओ
फिर पत्नी को लगा कि नहीं देखो कि आलस्य की उपयोगिता थी कि मिला सोने का कंगन। ऐसे मिल जाता है, मतलब छीका फूटता है, बहुत अतिरिक्त प्रयास करने की भी आवश्यकता नहीं।
नहीं नहीं, छींका फूटने में क्या होता है, किस्मत से छींका फूटेगा, इसके इंतज़ार में नहीं रहना चाहिए।
हम्म।
आदमी को प्रयास ये करना चाहिए कि उठ जाएँ, और उस समय उठने का मन ही नहीं हो तो थोड़ी देर और
<laughs> लेटे बैठे रहो।
सुस्ता के फिर उठ जाएँ। ऐसे तो एक दिन सबको उठना है।
हम्म।
तो कोशिश ये करनी चाहिए कि काम करें। आदमी को एक दिन उठ जाना चाहिए।
हाँ, नहीं, मतलब मैं तो ये कह रहा हूँ कि फेजेस, चरणों में बांट लेना चाहिए और अपने हिस्से का एक आलस्य टाइम रखना चाहिए कि ये मेरा लेजी टाइम है, ये मैं
ये बिल्कुल गलत है।
मी टाइम है।
क्यों
फिर हो गया ना, सब गुड़ गोबर तो टाइम नहीं किया है
हम्म।
अफोर्ड ही नहीं कर सकते ना पूरा time.
कि this is my me time, ये मेरा आलस्य का टाइम है, आज के दिन में पढ़ नहीं। जीवन में आपका शरीर आपसे कह देगा
कि आप नहीं कर सकती है।
अब आलस्य करो,
कि आप आलस्य नहीं करो, आराम करो, जग में रहकर आराम करो, ये ही है जीवन।
कुछ काम। हम्म।
अगर इच्छा नहीं हो रही है, मन नहीं कह रहा है, शरीर भी साथ नहीं दे रहा है, तो फिर वो अनमने ढंग से, बेमन से शरीर को जबरदस्ती उठाकर कुछ करवाना ठीक नहीं है।
आज मेरे साथ भी एग्जैक्टली वही हो रहा है। आज मेरी हिम्मत नहीं थी। कल यूएस इलेक्शन था, सुबह सुबह ऑफिस आए थे, चौदह घंटे पंद्रह घंटे के बाद आप, तो आलस आज मुझ पर बुरी तरीके से चढ़ा हुआ है।
हाँ,
और ताऊ सही कह रहे हैं, जब मन ठंड बहुत ज़्यादा, तुम खांस भी रहे हो, बट आलस का मेन आलस नहीं कहूँगा, जब सर्दी आती है तो हर आदमी थोड़ा आलसी होता है रजाई के अंदर, बाकी टाइम तो नहीं देखा, बचता है, लगता है दस मिनट और गरमाए रहें, फिर नहाने का आदमी सोचता है कि यार गीज़र गर्म हो गया या पानी गर्म हो गया या नहीं।
ऊपर से ये ठंड, हम्म, रजाई के अंदर थोड़ा सा, हाँ, अलार्म उस समय थोड़ा सा, हाँ, अनदेखी उसकी,
फिर वहाँ तक जाना एक बड़ा <laughs> टास्क होता है कि आप स्वेटर या इनर पहने हुए उतार रहे हैं, बाथरूम में जाना है, तो हर आदमी मेरे ख्याल से उस टाइम पे आलसी होता है थोड़ा सा।
हाँ हाँ, इसीलिए वो टेम्परेचर कंट्रोल वाले आते हैं। हमारे अवध, अवध में ना रजाई पहले शुरू में ठंडी ठंडी होती है, <laughs> कोई भी चीज़ ठंड में ठंडी होती है, जो आप उसमें रहते हैं तो शरीर की ऊष्मा से वो गर्म हो जाती है।
हम्म।
तो उस, उस, उस फिनोमेना को कहते हैं कि रजाई दमदाय देना।
<laughs>
तो हम लोग साजिशन ये किया करते थे, घर के जो बच्चे बच्चे हैं, जाओ बेटा रजाई खोल के तुम बैठो।
हाँ हम लोग आ रहे हैं।
तो वो दमदाते थे उसको, फिर बाद में लात मार के उनको भगा दिया। <laughs> उनकी रजाई कब्जा, जाओ वो वाली लो तुम।
नहीं गर्मियों अब तो एक से एक वो आ गए हैं क्या चादर उस तरीके जो इलेक्ट्रिक वाले दबा दीजिए गर्म कर देगा। तो
आपका कोई फेवरेट आलस जोक है ऐसा? आलस में बहुत जोक होते हैं।
एक बार आलस नहीं कहूँगा मतलब आलसी वाली बात नहीं थी मैं कहीं था नैनीताल में और शूट के दौरान तो मेरे साथ एक मेरा कुलीग था दोस्त था मैं कहूँगा तो मैं बाहर आग सेक रहा था ठंड भयानक वाली थी। तो मैंने उसको बोला कि उसको नींद आ रही थी मुझे अच्छा लग रहा था। तो उसने मैं सोने जा रहा हूँ कि जाके सो जाओ वो सो गया। तो मैं गया अपना जैकेट वैकेट उतारा और जब बिस्तर में रजाई उसने बिछाई नहीं थी गद्दे पे और खोल करके जब अपने ऊपर डाला तो आप कहाँ पर रहते बुरी तरीके से। तो वो गधा उठा और मुझे बोला अर्थक्वेक भूकंप। हमें भूकंप नहीं है हम बुरी तरीके से काँप रहे थे कि रजाई उड़ाओ और उड़ाओ। गर्म मतलब ठंड ठंडी इतनी ज़्यादा थी। तो मैंने कहा तुम रजाई काहे नहीं बिछाया था? तो हमको खुद ठंडा लग रहा था हम रजाई में आके घुस के तुम्हारा नहीं बिछाते।
हम्म।
तो आलसी उसने दिखाई थी उस दिन मेरे ख्याल से आलसपना और झेले हम थे।
पर वो वाले चुटकुले बचपन में खूब पड़े होंगे। चंपक देखो देखो हंस न देना आता था उसको मैं देखो जिसको मैं चूंकि उसमें <coughs> चंद्रबिंदी नहीं होती थी सिंगल वाली बिंदी होती थी
हाँ देखो हंसना देना।
हंस।
तो मैं उसको हंस न देना पड़ता था हमेशा। मुझे पता नहीं था कि क्यों हंस के बारे में इतना पॉजेसिव है। <laughs> पर उसमें
हंस पत्रिका होती थी
हम्म।
हंस पत्रिका भी थी। उसमें वो वाले चुटकुले नहीं होते थे दो आलसी आपस में बातें कर रहे थे। तो बोला कि अरे चोर बिस्तर ले गया। बोले रहने दे अभी तकिया लेने आएगा तो पकड़ लेंगे। <laughs> मुझे वो बहुत पसंद थे कि बच्चा कहता है माँ से कि मम्मी मुझे पानी दे दीजिए। बोले अरे नहीं मैं बिज़ी हूँ। अरे मम्मी प्लीज़ पानी दे दो। बोले अभी आऊँ तुझे दूँ थप्पड़ मारूँ एक? बोले अच्छा थप्पड़ मारने आओगे तो पानी ले आना।
तो पानी ले आना।
तो आलस
नहीं आज का आजकल देखता हूँ जैसे जनरेशन जनरेशन में अपनी बेटी की बात करूँ वो लोग थोड़े आलसी हो गए हैं क्योंकि मोबाइल ने सबको आलसी बना दिया है। वो बैठे हैं कंफर्ट जोन में देख रहे हैं।
उसको आलस्य नहीं कहते।
नहीं है अगर मोबाइल छोड़ भी देंगे <laughs> हाँ वो मोबाइल पे एक्टिव है।
वो एक्टिव है। हाँ दिमाग चल रहा है ना, वो एक्टिव है। आलस्य में आदमी कुछ ना करे,
पड़ा रहे बस।
कुछ ना करने का जो सुख है, कहते हैं वही कि आलस्य बुरी आद क्या है, आलस्य बुरी बला है, आलस्य आदमी को खा जाती है, आलस ले डूबेगा तुमको एक दिन, अभी तुम्हारी उम्र क्या है, पढ़ाई लिखाई करो,
हम्म हम्म।
तो बचपन से हमें आलस,
को गलत बताया गया है।
हाँ, क्योंकि एक किस चीज का नाम आलस है ये हमको समझाया नहीं गया,
हाँ थोड़ा
हम्म।
परिभाषा नहीं दी गई और उसको ये एक तरह से स्ट्रॉमैन होता है ना,
हम्म।
अंग्रेजी का एक सिद्धांत होता है फैलेसी, स्ट्रॉमैन फैलेसी, जिसको हम पुतले जलाना बोलते हैं कि मैं आपको पीट नहीं सकता हूं तो आपका पुतला बनाया
हम्म।
और जला दिया।
और उसको पीट दिया और आपको जो गालियां देनी थी वो सब उस पुतले को दे दिया। या आप में कोई गलती नहीं है, आप बेईमान नहीं है, लेकिन मैंने एक पुतले को आपका नाम देके उसको बेईमान बोल दिया।
अपनी भड़ास निकाल दी मैंने और आपका भी नुकसान नहीं पहुंचा।
नहीं, आपको नुकसान पहुंचाया, मैंने बोला कि आसिफ बेईमान है तो आप मुझ पर केस नहीं कर सकते कि मैं बोलूंगा मैं तो पुतले को बोल रहा था,
हम्म।
हम्म।
लेकिन पब्लिक में बात गई। ये वाला चक्कर है, हमको बताया नहीं गया कि आलस क्या है।
हम्म।
क्या सोए रहने को आलस कहते हैं, क्या ना उठने को आलस कहते हैं?
देर से किसी काम को करने को आलस कहते हैं।
थोड़ा हाँ मतलब ये वेग छोड़ा गया है।
हाँ, वो वो वेग छोड़ा गया है जानबूझ करके कि आपको कोई भी आलसी करार दे, आपकी अनिच्छा भी हो सकती है।
उसमें ना दो <clears throat> प्रकृति से ही उदाहरण बनाए गए हैं। जैसे लोग कहते हैं ना गधे हो क्या घोड़े बनो, ऐसे ही शेर और बैल। तो शेर क्या है कि शिकार करता है, तुम देखा कितना फुर्त है, कितना अवेयर है, उसकी आंखें वो आपको हमेशा देख लेता है। बैल पड़ा रहता है, जब उसको झोंक के ले जाओगे तो वो मारोगे पीछे तो करेगा नहीं, तो फिर वो बैठा है। लेकिन मैं ऐसे सोचता हूँ कि यार आपके हौदी में चोकर डाला गया है, आप उसको दिन भर चबा रहे हैं धीरे धीरे, कितनी सदी की सबसे बौद्धिक हरकत है ये। What's the harm?
And बच्चों को बोलते हैं कि बैल बन बना है, देखो बैल को देखो।
बैल की तरह काम कर रहा है।
हाँ, नहीं नहीं, जो लेटा हुआ उसको भी
हम्म।
हम्म बैल बुद्धि है।
बैल को देखो, बैल बुद्धि है।
बुद्धि है।
बैलों बैलों के साथ, जो गायों के साथ भी ऐसे कई जानवर हैं, इनके साथ तो यार बहुत अन्याय हुआ है।
हम्म
जैसे हम खाते हैं, पेट पचाता है, इनको खाना पड़ता है, फिर उसको वापस लाके चबाना पड़ता है, फिर वापस भेजना पड़ता है, तो और खाने से ज़्यादा टाइम चबाने में लगता है।
हम्म। जुगाली करनी पड़ती।
हम्म
एंड जुगाली हैज बिकम अ गाली।
हम्म
उसकी गलती नहीं है उसमें।
वो तो ज़्यादा हेल्दी है।
बैल को अब बैठना है और जितना दिन में खाया था वो सबको चबाना है।
चबाना है।
आपको क्या लग रहा है? बैठ के जुगाली कर रहा है। अरे बेचारे का प्रोसेस है यार,
It's it's a condition.
It's a condition कि मैं अगर कोई किताब पढ़ लिया और उसके बाद मैं यूं ही वैक्यूम में, शून्य में अपने आप को पा रहा हूं, लोग सोचते हैं तुम लेटे हुए, अरे मैं उसको चबा रहा हूँ।
हम्म। सोच रहा हूँ मैं सोच रहा हूँ उसके बारे में।
बैल बुद्धि हूँ मैं।
हम्म।
मैं उसको जो जो पढ़ा था उसको वापस निकाल के जुगाली कर रहा हूँ।
हम्म।
बहुत ही अच्छा जुगाली।
मुँह में मसाला है तो आपको गलतफहमी हो रही है।
आपको
नहीं वो <clears throat> जैसे बैल या सांड भी आप देखें या गाय भी अक्सर अगर दे, देखें आप आप कानपुर में सड़क किनारे बैठी रहती है कई बार बीच में भी तो वो सांसारिकता से मुक्ति का एक भाव रहता है उसमें बैठे हैं आप हॉर्न बजाइए उसको पता है निकल जाएगी।
हम्म। हर जगह आजकल है हाँ।
X U V seven hundred अच्छा थोड़ा सा उठा देती हूँ इसके लिए ज़्यादा है ना? तो वो <clears throat> सांसारिकता है और एक शांति उनके चेहरे पर है अगर आप उसको बहुत ध्यान से देखें।
ध्यान से देखें हाँ।
और किसी जू में किसी चिड़ियाघर में किसी बच्चे से ढेले खाने से तो अच्छा है कि वहाँ रहो कभी कोई लाठी मार देगा या किसान के यहाँ आप हो तो वो एक झटहा मार देगा आपको ऐसे काम कराते हुए।
कि चौड़ में रोड पे बैठे रहो। नहीं नहीं आजकल तो उल्टा बैल गाय जो लोगों को मार दे रही हैं सींग घुसा घुसा करके।
मौका लगता है तो वो भी देते हैं।
हाँ।
हाँ देते हैं अच्छे से।
On behalf of the victims
हाँ। पर आप लोगों का कोई ऐसा आलस्य वाला मूवमेंट रहा है जिसको हम्म, या तो एंजॉय किया हो या रिग्रेट किया हो मतलब जिसका कोई एक मेजर सा आफ्टर इफ़ेक्ट रहा हो यार उस दिन हम बहुत आलस किए थे दो दिन तीन दिन।
नहीं यार।
ऐसा कुछ नहीं। आप नहीं लगते हो मुझे आलसी।
आलसी नहीं मैं उल्टा उल्टा है मेरे साथ कि अगर तुम बोलो तीन घंटे बाद ये करना है तो मुझे अभी से चुल मचाना शुरू हो जाएगा कि जल्दी। पेशेंस नहीं है जिसको कहते हैं।
हाँ मतलब जैसे आपके वो बॉडी लैंग्वेज में है मैं सुबह भी इनसे मिलता हूँ और शाम को भी मिलता हूँ रात जब ये ऑफ निकल रहे होते हैं। तो इनके बॉडी लैंग्वेज में ज़्यादा फ़र्क नहीं आया होता। जैसे आज हमने इस तीन ताल की शुरुआत की थी कि सुबह दफ्तर जाते हुए ऐसा लगता है सरसों खिल रही है है ना?
हम्म।
और लौटते समय लगता है खेत में पाला पड़ा हुआ है। मुझे तो लगता है मतलब मेरा शरीर इस तरह का है। आपके में नहीं लगता मतलब या होगा भी तो वो बहुत न्यूनतम है उसका असर।
नहीं आलस नहीं होता आलस नहीं कर पाया उल्टा है मैंने बताया ना मेरे अंदर वो है।
हम्म।
फ़ौरन कर दो। अगर कोई बोलेगा कि तुम्हें गोली मारना है कल तो मैं बोलूँगा आज ही मार दो वरना उससे पहले हम मर जाएँगे सोच के कि गोली मारने है इतने बजे मारेगा टाइम नहीं है। तो उल्टा है सिस्टम।
हम्म। हमारे यहाँ संपादक और एक रिपोर्टर आलसी रिपोर्टर का एक संवाद है। उसमें क्या हुआ कि मतलब वो इतना भी नहीं वो मसाला खाए हुआ था रिपोर्टर और थोड़ा वज़न उनका ज़्यादा था। उनके लिए थोड़ा सा मतलब इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एफर्ट था। तो संपादक ने बोला अरे तुमने वो थी वो डेडलाइन अभी पूरी नहीं हुई स्टोरी कब आएगी? तो बेचारा वो उठ के आया बोला "हाँ?" बोले वो पूछ रहा हूँ स्टोरी पूछ रहा हूँ बता रहा हूँ कब दोगे तुम? डेडलाइन पूरी हो गई। हम्म, गया वो <laughs> कुछ बोला नहीं तो वॉशरूम गया पाँच मिनट बाद वापस आया बोले कल दे दूंगा। <laughs> बोले ओके जाओ। बोले बस इतनी बात के लिए आप मेरा मसाला थुकवा दिए। <laughs> Based on the real incidents. हाँ ये this happened.
ये तुम्हारे साथ तो नहीं पता
नहीं नहीं नहीं।
नहीं नहीं रिपोर्टर का तो मैं चेहरा दिख रहा है मुझे।
<laughs> बिल गेट्स ये कहते हैं कि मैं किसी काम को कई बार किसी इनोवेटिव काम को करने के लिए ख़ास तौर से कोई हार्ड वर्किंग आदमी चुनने के बजाय एक आलसी आदमी चुनता हूँ जो दिमाग से भी अच्छा हो ज़ाहिरन, क्योंकि वो उसको करने का एक स्मार्ट तरीका खोज लेगा। और ये थ्योरी वहाँ तक जाती है कि चूँकि आलसी लोग ज़्यादा काम नहीं करना चाहते तो वे काम को जुगाड़ निकाल लेते हैं।
कुछ ना कुछ जुगाड़ निकाल ले।
जैसे कि एआई संभवतः आलसी लोगों की उपज होगी। वो कौन इतना ट्रांसलेट करेगा यार, इसको बोल लो कर देगा।
हाँ मुझे लगता
तो उसको मशीन लर्निंग के थ्रू इतना डेटा फ़ीड कर दिया उसके भीतर। तो इस लिहाज से भी मतलब मैं आलसी लोगों को बहुत क्या बोलते हैं निकृष्ट भाव से देख नहीं पाता हूँ ताऊ। मतलब मैं मुझे लगता है कि ये they have their way in life, उनका अपना एक रास्ता है और उन्होंने निकाल लिया है वो, है ना। तो
देखो कितने मेहनत कश हो तुम, कितना लप्पू हूं मैं, देखना एक दिन दोनों मर जाएंगे, जो तेज चल रहा है और जो आलसी है, उसका डेस्टिनेशन एक ही है।
हम्म।
नोवेयर, नोवेयर।
हाँ? नहीं नहीं,
मरने के बाद कहाँ जाता आपने कहा कुछ पता।
वही तो डेस्टिनेशन है। यही तो है कि सब आदमी दिल्ली से बैठता है गाड़ी में कि मनाली चलते हैं,
हम्म
ठीक है, और सबको ये भूल जाता है कि हमें मनाली जाना है, और जो मनाली पहुंचता है बाकी रोने लगते हैं कि वो मनाली चला गया। अरे मनाली जाने ही निकला था। आलसी लोग थोड़ा देर से पहुंचते हैं। डेस्टिनेशन हम सबका एक ही है।
हम्म
जर्नी को एंजॉय नहीं कर रहे हो क्योंकि आपने अपने लक्ष्य बना लिया, उसको डेस्टिनेशन बना लिया है। मेहनत कश लोग क्या करते हैं, वो अपना गोल बनाते हैं, गोल सेटिंग, कि मैं फलाने कंपनी में जनरल मैनेजर बन जाऊंगा, मैं एक 200 करोड़ की कंपनी बना लूंगा।
कंपनी खड़ी कर दूं
ये टारगेट हो गया उनका। मंजिल क्या है?
ऊपर।
टारगेट ये है। ये क्या बात हुई? दिल्ली से मनाली जाना है, यू कैन डिसाइड कि मैं आज सरताज के ढाबे में पराठे खाऊंगा, that's the goal of my life. आपने पराठे खाए सरताज के ढाबे में, किसी ने सोनू वैष्णो में जाके दाल रोटी खा ली, आपने भी मनाली जाना, उन्होंने भी मनाली जाना। आलसी होना बुरी बात नहीं है, आलसी होना अच्छी बात भी नहीं है।
हम्म।
आलसी होना आलसी होना है। अगर आप आलस को बुरा मानते हो तो इतना कुछ करते क्यों हो?
ताकि आराम से रह सके।
हाँ। आपको भी सुख ही भोगना है ना।
हम्म। अल्टीमेटली अपने आलस्य को और लग्जूरियस बनाना है या कुछ ना करने को और लग्जूरियस बनाना।
अल्टीमेट हाँ। आपको महँगा आलस्य चाहिए, एक्सपेंसिव, बस और कुछ नहीं।
हाँ वही। हम्म। हम्म। वो है ना कि एक एंटरप्रेन्योर टाइप का आदमी कहीं घूमने जा रहा था तो वो हाईवे किनारे निकल आया, बोले हल्का हो लेता हूँ तो वो देखा एक किसान वहाँ पे आराम कर रहा है तो उसके पास गया, उसको बोला कि साहब क्या कर रहे हो यहाँ? बोले मैं आराम कर रहा हूँ। बोले तो खेती क्यों नहीं कर रहे? बोले कर ली खेती, अब थोड़ा दोपहर के समय बढ़िया ऊपर अमरूद की डाल है, आराम कर रहा हूँ। बोले नहीं तुम मेहनत से खेती करनी चाहिए। बोले फिर क्या होगा? बोले अभी कितना खेत है? बोले बीस बिस्वा। बोले बढ़ जाएगा। बोले फिर क्या होगा? बोले ज़्यादा तुम्हारी आमदनी होगी। बोले फिर क्या? बोले घर अच्छा हो जाएगा। बोले फिर क्या होगा? बोले मर्सिडीज से तुम भी घूमोगे। बोले फिर क्या होगा? बोले फिर आराम ही आराम होगा। बोले वही तो कर रहा हूँ।
हाँ ये सिक, सिकंदर और देस्कात के बारे में भी कहा जाता है, आई थिंक डाइजिनिस के बारे में।
साइकिल है। आपने वो बहुत अच्छा वो था वो तो डेस्क कार्ड से याद आया मुझे। <laughs> काफ का इलाज बताएँ कुछ।
वो अच्छा हो गया था, टू एंड फ्रो।
हाँ हाँ। वो तीन तालियाँ भी कम नहीं है उसमें जो अरे।
हाँ अरे यही तो है यार, ये कम्युनिटी ऐसे थोड़े बनी है, बहुत बहुत गजब गजब के लोगों से मैं मिल रहा हूँ अभी।
खूबी है।
हम्म। लेकिन जब आप आलस सबसे ज़्यादा एक समय होता है जहाँ पे आप मतलब मैं आत्मसमर्पण कर देता हूँ। मैंने पाया कि ज़्यादातर जो आल, आलसियों का आलस्यपन उस समय सबसे मुखर चरम पर होता है जब वो एक बार लेट चुके होते हैं।
चरम पे होता है।
इस मकसद से कि अब सोएँगे।
हम्म।
उसमें क्या है कि जैसे आप बेड पर हैं तो अब आलसी को पता होता है कि इतनी सारी चीज़ें हैं ये सब बेड से हटाना। तो उसको होता है कि अच्छा ये तीन चीज़ें हटाऊं तो सोने भर की जगह बन सकती है। तो वो रिमोट पत्नी का क्लचर और लिप बाम हटा देता है कि ये चुप सकती हैं रेस्ट मैं देख सकता हूँ तो वो ले।
मैनेज कर सकते हैं।
टू लेट।
हाँ तो ये दूसरा ये है कि उसको ये पता है कि मतलब मैं करता हूँ कई बार जब बिल्कुल उठने का मन नहीं होता कि जब मैं अपनी दाईं और बाईं तरफ का जितना हाथ भर का स्पेस है उसमें नहीं उसमें मैं क्या ऐसी ज़रूरत की चीज़ें रख सकता हूँ जो मैं घूम करके उठा सकूँ रात में।
उतना से झाड़ मोबाइल।
चश्मा।
चश्मा एसी का रिमोट पानी की बोतल वो थोड़ी भी स्ट्रेच ना हो कि मुझे हाथ लगाकर उठना ना पड़े।
एफर्ट नहीं लेना पड़े बस हाथ में आ
हाँ मतलब लेटे लेटे हाथ में आ जाए। तो वो एक कैलकुलेशन गणित के सिद्धांतों <coughs> का इस्तेमाल करते हुए। आप ऐसे <coughs> सोते समय ज़रूरत की चीज़ें अगल बगल रख के सोते हो आप? मतलब मुझे इसलिए होल्डर भी कहा जाता है अपने घर पर। तुमने एक चीज़ें जमा कर लेते हो एक जगह, तुम्हें साइड टेबल एक इनफ नहीं पड़ती है, उसके नीचे एक स्टूल भी लगा दिया वो भी इनफ नहीं पड़ता है, तुम्हें हमेशा उस स्पिल होता रहता है तुम्हारा सामान, है ना, उससे बाहर जा रहा है, उसको क्लीन करो फिर वैसे ही हो जाता है।
मेरा तो यह है कि मैं कल तक की तैयारी रात में करके सोता हूँ। जो कपड़े मुझे सुबह पहनने हैं वो मेरे बेड के किनारे रख दिए जाएंगे, मतलब निकाल के रख दूंगा। घड़ी चार्ज करनी है, मोबाइल चार्ज करना, तो हर पॉइंट पे चार्जर भी रात में।
एक तो घड़ी भी चार्ज करनी पड़ती है आजकल, नया जमाना आ गया है।
हाँ, ये भी एक प्रॉब्लम है। तो एक एक चीज़ मेरा प्लान होता है, तो कुछ भी चितर बितर नहीं हो सकता। मुझे पता है मेरी ये चीज़ यहाँ पे रहती है और घर वालों को पता है यहीं पड़ा रहेगा, तो वहीं एडजस्ट करके रख दो। बिस्तर पर सोते समय mobile, lip balm of course मेरे मुँह हमेशा फट फटते ही रहते हैं, और पानी की बॉटल और टिश्यू पेपर,
हम्म।
ये हर चीज़ सेट है, उसको हिलाने का नहीं।
मेरे साथ क्या है कि बहुत अब जोगी कंठिका
<laughs> खांसी वाला जो चल,
तीन चार तरह के तो यही वाली है जो खांसी के लिए।
इवन चप्पल भी मैं बहुत सजा के रखता हूँ। मैं उठूँ तो बिल्कुल मेरे पैर में ऐसे पड़े, ये नहीं कि घुमा हुआ इधर से मान लो बेड यहाँ है तो आप आओगे चप्पल ऐसे उतार दोगे, तो नहीं, चप्पल को भी घुमा करके रखो ताकि आप सुबह उठे तो आपके पैर में फिट रहे। तो सब कुछ अगर शेविंग करना है मुझे, मैं एक दिन बाद दो, दो दिन में शेव करता हूँ, तो रात में ही मेरा सब कुछ ब्रश जो है फुला दूंगा पानी में, रेजर वगैरह सब कुछ, तो हर चीज़ परफेक्ट चाहिए।
ये आलसी बिल्कुल ही नहीं है।
नहीं, मैं नहीं कर पाता।
हाँ नहीं मतलब एकदम अपोजिट है इनफैक्ट ऑर्गेनाइज्ड हैं और ऑर्गेनाइज रहने के लिए एफर्ट लेते हैं।
ऑर्गेनाइज चीज़ें मुझे पसंद है।
मतलब कुछ लोग ऑर्गेनाइज हो जाते हैं क्योंकि वो उनके आसपास का सराउंडिंग है या कोई और उनके लिए चीज़ें ऑर्गेनाइज कर देता है तो हम ऑर्गेनाइज बट ये एफर्ट लेते हैं।
सर्दी में जैसे एक बार सर्दी में एक बार था कि रजाई में घुसा हुआ कि ऑफिस जाना है, नहीं मतलब लेट भी हो रहा है और गीज़र भी ऑन नहीं है। फिर हुआ कि घड़ी देखा मैंने कि काफ़ी लेट हो गया, तो मैंने कि एक काम करते हैं, सीधा ठंडा पानी से नहा लेते हैं।
स्किप नहीं मारते क्या आप? ठंड में तो
नहीं, मैं तीन सौ पैंसठ दिन नहाता हूँ। <laughs> ये भी प्रॉब्लम है।
यार खानचा लानत है।
तो मैं बाथरूम में गया और ब्रश निकाला और बाल्टी में मतलब पानी ऑन कर दिया, गर्म नहीं था, ब्रश कर रहा हूँ, जल्दी जल्दी ठंड लग रही है। और उसके बाद मैंने सीधा मग्गे से पानी उठाया, बड़ी हिम्मत से, कड़ाके की सर्दी थी दिसंबर वाली, और हर हर महादेव करके अपने ऊपर डाला। जितनी तेज़ी से मैं <laughs> पानी डाला था उतनी तेज़ी से मैं बिस्तर में जाके घुस गया। और तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि आज मैं मर सकता था। उसके बाद मैं बिस्तर में लेट के कांपता रहा, पूरा बेड गीला हो गया क्योंकि आप गीले थे, रजा वजा डाल करके किसी तरीके से। तो आलसपना एक दिन मैंने दिखाया था, लेकिन दो मिनट में वो काफूर हो गया था।
नहीं मैं
सर्दी के दिनों का हैक है ये। सर्दी के दिनों में एकदम सर्दी हो ना तो ठंडे पानी से नहा लो,
हम्म।
उसके बाद नहीं लगती ठंड मतलब आपको वो है।
भाग जाता है। नहीं नहीं, आप पकड़ जाएंगे, खत्म हो जाएगा मामला।
दिन भर के दिन भर के लिए सेफ हो आप।
हाँ, क्योंकि इतना ठंडा आपने मार दिया है कि
आई
नहीं, ठंड नहीं लगती है उसके बाद।
अब आपको
उसके बाद आप टी शर्ट में गुजार लोगे आप। अगर आप आइस बकेट चैलेंज जो बोलते हैं ना, ऐसे भी हफ्ते में एक दिन बिल्कुल ठंडे पानी से नहाना चाहिए।
हम्म।
मैं कपड़ों की लेयर प्रेफर करूँगा <laughs> किसी भी दिन।
उसके बाद पहन लो आप जितने कपड़े पहनने हैं।
वैसे पता लगता है ऐसे कोई नहाया नहीं हुआ? मेरा पता लग रहा है आज?
नहीं, मुंह पे चपोरे हो गए, क्रीम व्रीम तो नहीं पता।
नहीं क्रीम
नहीं, नहाना चाहिए रोज, दिमागी प्रॉब्लम है ये भी एक तरीके।
हम्म।
नहीं, हमने पिछली बार कहा था
हाँ।
हम्म।
आवश्यक नहीं है नहाना।
मेरी बेटी है,
मतलब वैसे बायोलॉजिकली साइंटिफिकली भी देखें तब भी रोज नहाना।
नहीं, किसी भी शरीर के लिए रोज नहाना, रोज साबुन लगाना, रोज शैम्पू लगाना, ये सब चीजें नॉर्मल नहीं है।
जरूरत नहीं है
पर अगर आपको मजा आता है तो नहाओ,
तो ना।
हम्म, हाँ।
नहीं आता है तो मत नहाओ।
तीन आलसी कामचोर खाना खा रहे थे, खाने में नमक कम था, तो एक ने कहा नमक ले आओ।
हम्म।
बोले मैं तो नहीं जा रहा। बोले ठीक है फिर जो आप बोलेगा पहली बार वो नमक लेने जाएगा। अब तीनों चुप हैं। शाम हो गई, नमक लेने नहीं जाना। एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, बेहोश हो गए। तीसरे दिन ले लगा कि आसपास वाले लोग कि मर गए हैं तीनों। तो उनको ले आने लगे अंतिम संस्कार के लिए। पहले को जो है लकड़ियों में डाल के आग लगाने जा रहे थे, बोले मैं जिंदा हूँ। <laughs> तो वो बगल वाली अच्छे ताव से बजा रही, जाओ नमक लाओ। <laughs> मुझे पसंद है आ- आलस, आलसी jokes.
आलस। संडे एक दिन होता है, जैसे बाई चांस अगर आपको मिल गया तो आलस, आलसी मैं कहूँगा मैं भी हो जाता हूँ कि मैं उस दिन चुपचाप अपना लेट करके मतलब सीरीज वगैरह देख रहे हैं, तो उस दिन मेरा कोशिश रहता है कि मैं कुछ ना करूँ, कहीं नहीं जाना।
हम्म।
ये महीने में एक बार होता होगा और आप उसी जगह बिस्तर पे ही खाना खा रहे हैं, वहीं लेटे हुए हैं और उस दिन नहाया भी नहीं। फिर शाम में आप उठे सात बजे, तो आपने पूरा बारह से सात, सात घंटे उसी मुद्रा में मैं लेटा रहता हूँ।
हमने सैटरडे संडे बना कर ना मनुष्यों ने
हम्म।
हाँ।
एक फिक्स कर दिया है कि इस दिन तुमको आराम करना है। आराम भी काम जैसा लगने लगता है और आदमी आराम नहीं कर पाता।
हाँ, और अब जिस दिन काम कर लेता है उस दिन इस गिल्ट में रहता है कि I wasted my weekends, मैं आराम ही नहीं कर पाया।
हाँ, मैं आराम ही नहीं कर पाया। ऐसा कौन सा, ऐसी कौन सी बात है सैटरडे में जो बुधवार में नहीं है?
हम्म।
लेकिन आपके दिमाग में बैठा दिया गया है कि सैटरडे आराम का दिन है।
क्योंकि क्योंकि दुनिया को कामगार चाहिए।
लेकिन तब ऐसा हो कि आपको बताया ना जाए कि इस हफ्ते कौन से दो दिन आपको ऑफ मिलेगा, एक सरप्राइज रखा जाए।
अरे मुझे तो ऐसा होता नहीं है ना कि मुझे आज सुबह फिर से याद आया मैसेज देख के कि आज थर्सडे है, तो मैंने ऐश्वर्या को बोला कि आज थर्सडे है। उसने कहा थर्सडे कैसे हो जाएगा आज, क्योंकि जो डॉग है उसको भी पता नहीं रहता दिन का, अब मुझे भी पता नहीं रहता। तो अपन सुबह शाम ये सब जानते हैं,
दिन क्या है नहीं पता।
दिन नहीं जानते, क्योंकि अब कोई स्पेशल डे नहीं है, हर दिन काम का है या हर दिन आराम का है। तो वो बदलाव आने के बाद मुझे ये रियलाइज हुआ कि किसी ने भी बोला था, एक उद्योगपति ने, उसको बड़ी लात भी पड़ी थी कि आदमी को छुट्टी के लिए दो दिन क्यों चाहिए,
हम्म।
हम्म।
कम काम करना है तो कम करो, ज्यादा करना है तो ज्यादा करो। काम करने का मतलब आप रोज ही काम क्यों ना करें, आपको पूरा दिन क्यों ऑफ चाहिए?
हम्म।
मेरा
ये आपको लगता है कि आपके अधिकार छीने जा रहे हैं, पर ये आपके खिलाफ षड्यंत्र भी है कि आपके लिए मैंडेटरी है कि पाँच दिन काम करेंगे।
तो जैसे आलस्य के कुछ ऐसे आ, ऐसी घटनाएं होती हैं जो आलस्य क्या है ना, अपने आप में एक दिन की या एक समय की घटना नहीं है, वो बहुत दूर तक सिरा जाता है क्योंकि आलस्य है। तो वहाँ जो घटना थी वो छोड़ी गई, उसका सिरा कई समय बाद मिलता है क्योंकि वहाँ का छोड़ा गया आलस्य है। तो आ, नीचे आशीष है ना ललन टॉप में, मेरा दोस्त भी है वो, हाँ हाँ, तो वो कहता है कि मैं इतना आलसी हूँ कि मैं तरबूज के बीज भी खा लेता हूँ।
सोशल लिस्ट।
मतलब उसका आलसी होने का पैमाना एक ही है।
हाँ कौन उसको निकाला है?
तो उसने एक दिन ये अपना एक किस्सा लिखा था इनफैक्ट कि मैंने एक सफ़ेद शर्ट सिलवाई, एक दिन प्रेस करते हुए उसकी बटन टूट गई, तो शर्ट आधी प्रेस हुई थी जब तक जब बटन टूटी, तो मैंने शर्ट को लटका दिया, बटन कहीं रख दी, कुछ दिन बाद बटन गुम गई। कुछ दिन बाद झाड़ू लगाया, बटन मिली, बटन मैंने बटुए में डाल ली, बटन तो मिल गई लेकिन सफ़ेद धागा कहीं दिख नहीं रहा था। सफ़ेद धागा खोजने के आलस में बटन दो महीने से बटुए में पड़ी है। सवाल यह है कि बटन लग भी जाए तो क्या मुझे शर्ट आधे से प्रेस करनी चाहिए या धोकर?
हद है। हद है।
ये इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना कि ये ये एक लंबी कथा है, ये घटना नहीं है, ये वहाँ तक जाती है कि दो महीने बाद भी आदमी उसी घटना के बारे में सोच रहा है क्योंकि आलस्य था, वो उसको उसी समय कंक्लूजन तक नहीं पहुंचाती है किसी घटना को, थोड़ा सा लंबा खिंच जाता है।
हाँ। किसी चीज़ को रोक के रखे हुए हैं आपकी कर लेंगे हो जाएगा देख लेंगे।
हाँ, हिंदू आलसी है क्या ताऊ? मतलब उसको इतना जगाने का प्रयास इतने समय से हो रहा है, जाग नहीं रहा है।
हाँ सो रहे हैं।
आलसी तो टाइम्स एक्सप्रेस ये सब हैं, इसमें कोई एक आलसी है ऐसा नहीं। सारे अखबारों में जमाना ही नहीं रहा ना तो कम पन्ने हो गए तो चल जाता है।
आलसी का क्या है ना कि मतलब उसमें अपेक्षाएं नहीं रहती बहुत आलसी व्यक्ति की, उसको किसी को अपनी बात मनवानी नहीं है, किसी की माननी भी नहीं है।
मतलब भी नहीं है उसको।
मतलब वो अगर आप देखें तो ये नहीं कहेंगे दोनों की तुलना भी नहीं होनी चाहिए, लेकिन मोक्ष <coughs> और आलस्य दोनों के कई सिम्टम्स, कई लक्षण एक जैसे हैं, एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। बहुत ही निरपेक्ष भाव जो है वो आलस्य लेके आता है। तो जो तीन तालियों में जो <coughs> स्वनाम धन्य या सामाजिक रूप से प्रतिष्ठित आलसी हैं, वे अपने आलस्य के किस्से भेजें।
हम्म।
अपन बिजार खबर की ओर बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में मेरठ पुलिस की पार्टी में जाने की तलब की खबर इन दिनों सुर्खियों में है। इस तलब ने चार पुलिस वालों को साहब सस्पेंड करवा दिया। कई सिपाही जो एक पार्टी में जाना चाहते थे तो ऑन ड्यूटी थे पर उनको इजाज़त नहीं मिली, तो चार सिपाही जो है पेट्रोलिंग पे निकल गए।
और रास्ते में एक राहगीर के मोबाइल से उन्होंने कंट्रोल रूम में कॉल करके बताया कि यहाँ शादी, यहाँ मतलब पार्टी हो रही थी, पार्टी में बवाल हो गया है। हाँ हाँ कंट्रोल रूम ने फिर चेक करता है कंट्रोल रूम लोकेशन के हिसाब से।
अच्छा वो पहुंच गया था।
कंप्लेंट रजिस्टर हो जाती है, फिर किसी को भेजना ही है अब।
हाँ हाँ तो वो देखते हैं कि यार ये कौन लोकेशन के पास है, बोले ये वाली पेट्रोलिंग पार्टी लोकेशन के पास है, तो उनको भेज दिया, तो वहाँ वो पार्टी कर रहे थे।
नियर बाय में कौन है?
उसके बाद वो पार्टी तो उन्होंने कर ली, लेकिन समस्या तब हुई जब लखनऊ के एसएसपी डॉक्टर विपिन ताडा ने उस व्यक्ति को फीडबैक के लिए कॉल किया जिसके नंबर से कॉल किया गया था। और जब फीडबैक मांगा गया तो उस राहगीर ने कहा कि मैंने तो कॉल किया ही नहीं था। फिर पूछताछ में पता चला कि चार पुलिस वाले थे, उन्होंने फ़ोन लेकर के नंबर से कॉल किया था। आप तो खान साहब पुराने पार्टी एनिमल हो। <laughs> इस महती प्रयास को आप कैसे देखते हो? क्योंकि पार्टियों में जाने के लिए थोड़ा झूठ, थोड़ा एफर्ट करना पड़ता है कई बार।
हाँ
ये कटु समाज इजाज़त नहीं देता हर बार।
नहीं देता ऐसे ना। तो पहली चीज़ पुलिस वाले थे, ये ठाए ठाए मुंह से आवाज़ निकाल सकते, यूपी पुलिस थी ना, तो नकली पिस्तौल की आवाज़ मुंह से निकाल देते, तो कुछ ऐसे ही इनको करना था और पकड़े जाते हैं।
हम्म।
पार्टी वार्टी का अपना ये रहता था कि पहले आ, इसी ऑफिस में होते थे,
नाम लेना ज़रूरी नहीं है।
एक साथ सबको छुट्टी नहीं मिलती है ना,
नहीं मिलती अब आपको कहीं
बोले मैं मेरे हाँ और मैं मेरी सहानुभूति है इसमें।
चारों पांचों को कहाँ मिलती है एक साथ जाने की। एक तो अपनी दादी को मार देता है, एक का लड़का तो बीमार पड़ जाता है, पर एक साथ बहुत मुश्किल हो जाता
दादी।
हम्म।
तो जैसे होता था कि आपको पार्टी में जाना, अब आपकी ड्यूटी लगी हुई बारह बजे रात तक, क्या पहुँचेंगे पार्टी में जब हड्डी और खाली वो मिलेगा। तो आप अपना कुछ शुरू करते थे कि तबीयत खराब लग रहा है, क्या हो रहा है, पता नहीं पेट गड़बड़ लग रहा है,
मन अच्छा नहीं है।
है। अंदर से मन अच्छा नहीं लग रहा है।
अच्छा नहीं लग रहा कुछ ऐसे। तो अब तो बचना नामुमकिन है। पहले तो आप जाते थे क्योंकि कैमराज नहीं थे मोबाइल में, मतलब सोशल मीडिया नहीं था, अब बहुत ज़्यादा है, तो आप निकल लेते धीरे से। पता चला जिससे बोल के गए थे, हाँ वो भी आ गया वहाँ पे, अपने बॉस या अपने सीनियर से या शिफ्ट इंचार्ज को आप बोल के गए तबीयत सही नहीं लग रहा है, और पता चला उस पार्टी में वो भी वहाँ पे आ गया है, तब आपके तो फाक तोड़ जाते थे।
वो भी
तो इस तरीके से पकड़े जाते, लेकिन मैनेज हो जाता था, इससे किसी को नुकसान नहीं होता था।
इनको माफ कर देना चाहिए चारों को, सस्पेंड कर दिया उनको।
हाँ। हम्म।
हाँ वो भी ह्यूमन्स हैं, इंसान हैं,
I think हाँ, तो पार्टी ऐसा लगता है ना कि जाना ही चाहिए। ऐसी जो रात में ड्यूटी पे होते हैं ना, उनको और भी खुजली होती है। अगर आपकी नाइट शिफ्ट है, जैसे पुलिस वालों की थी, अब पेट्रोलिंग कर रहे हैं, क्या पेट्रोलिंग क्या होता है?
बोर हो रहे हैं।
समाज के बीच में रहना होता है ना, समाज के बीच में ही है।
<laughs>
इनफैक्ट यूपी के पार्टियों का इतिहास देखो तो बिल्कुल सही जगह पे है वो,
दंगे हो मतलब मार कुटाई हो जाती है,
हम्म।
उनके होते हुए कुछ वायलेंस रुक गया होगा, नहीं तो पार्टी के लास्ट में एक दो लोगों हर्ष फायरिंग में मन
नहीं होगा। <laughs> हर्ष फायरिंग,
अच्छा है चार पुलिस वाले रहे तो।
और पुलिस वालों को ना वैसे भी इंजॉय करने के अवसर बहुत कम मिलते हैं, मतलब वो एक करते हैं तो मतलब मिलते भी होंगे तो बहुत चार दीवारी के भीतर।
हाँ यार,
है ना। तो वो पब्लिक में एक बार थोड़ा, जैसे मैं जब अगर आप मथुरा वृंदावन होली के अगले दिन जाएं तो पुलिस वालों की होली होती है, और वो एक ऐसा, चूंकि वो एक सांस्कृतिक चीज़ हो जाती है तो उसका कोई बुरा नहीं मानता है। और उसकी वो अगर आप देखें तो कई स्तरों से उसमें कई लीगल पेंच हैं, पर बगल वाली जीप में एक पुलिस वाला जीप की बोनेट पे बैठा हुआ है, अधनंगा, गुलाल लपेटे हुए, और उसके हाथों में वो उसने गुलाल के वो रखे हुए हैं, बाल्टी है उसमें भर के, और वो अगल बगल जो टूरिस्टों की भी जीप गाड़ियाँ हैं, अगर किसी का शीशा खुला है तो फेंक रहा है और गाना चलते हुए। तो ये बोले क्या है? बोले आज पुलिस वालों की होली है। क्यों? क्योंकि जब होली वहाँ लोग मना रहे होते हैं तो पुलिस वाले अपनी ड्यूटी कर रहे होते हैं उस समय कि कोई यहाँ कोई घटना दुर्घटना ना हो जाए, तो नेक्स्ट डे तुमको फ्री दिया, तुम एंजॉय करो घूमो।
ये तो है यार, सारे पर्व त्योहार में देश में, चूँकि
हाँ
इनकी ड्यूटी लगती है।
हमारे यहाँ संवेदनशील स्थिति भी रहती है ऐसे दिनों में, तो न्यू ईयर हो, कोई पूजा हो, पर्व त्योहार हो, कोई सेलिब्रेशन हो, ईद हो, बेचारों उनकी तो बस
हाँ। <laughs> डीजे वगैरह आ गया
ड्यूटी ड्यूटी लगी रहती है, बैंड बजी रहती है।
लगी रहती है। वो तो रात दिन फिर लग जाते हैं, उनको छुट्टी भी नहीं मिल सकती बाय the way. उस टाइम में छुट्टी नहीं देते, बाकी टाइम दे देते हैं, उस टाइम में नहीं देते। I think Meerut के जो अधिकारी हैं चार,
उनको बख्श देना चाहिए, माफ़
उनको मा, मानवीय आधार पर।
आधार पे।
छोड़ देना चाहिए।
एक शायर साहब, मतलब शायरी में उनकी रुचि थी और वो आईपीएस लग गए, तो वो अपने आ, उनके कुछ दोस्त उनसे मिलने आए होंगे, तो आ, उनके जो जो हाउस हेल्प होता है <laughs> वो आया, उसने कहा कि साहब आपके और आपके दोस्तों के लिए अब शराब ले आऊँ। तो उन्होंने कहा तुम इधर आओ, तुम्हें थोड़े कुछ अल्फाज सीख लो, मेरे साथ रहोगे तो, तो ये कहो कि साहिबान आपके लिए जाम ले आऊँ। बोले ठीक है साहब, मैंने सीख लिया। अगली बार ऐसा कभी मौका आया तो उन्होंने ये सीखा था कि साहिब का बहुवचन साहिबान होता है, है ना, और शराब को जाम कहना है, ये दो चीज़ें उन्होंने सीखी।
हम्म।
तो ऐसे इस तरह से बहुवचन किया जा सकता है। तो अगली बार कोई आया तो उन्होंने कहा कि साहिबान जाम की तालिबान तो नहीं लगी। <laughs>
तलब।
बहुत सारे लोग हैं ना, तो लग सकती तालिबान।
अब तालिबान हो
तो एक रात वो ऐसे इस तरह की, अभी तो पार्टियों का थोड़ा सा मिजाज बदला है क्या, जैसे हाँ जी कम हो गई है, पहले ज़्यादा थी।
पार्टी कम हो गई है यार अब। पहले बहुत ज़्यादा पार्टी होती क्योंकि एक ही आपके पास ऑप्शन होता था, रोज़ शाम में दोस्तों के साथ मिलना है या हफ्ते में दो दिन, तो पक्का होती थी। आज मोबाइल फ़ोन ने सब तबाह कर दिया। आप घर में बैठे मान लो तो आपको किसी दोस्त की याद आ गई।
आप हाउस पार्टी पसंद करते हो आप या वैसे?
हाँ, हाउस पार्टी ज़्यादा।
है ना, हाउस। हाँ मुझे भी, मतलब किसी घर में हो तो थोड़ा ठीक कंफर्टिंग लगता है मुझे।
बाकी जगह जाओ तो इतना लाउड म्यूज़िक होता है कि आप डिस्टर्ब होते हो।
हाँ वही।
हाँ, मैं तो रेस्टोरेंट में जाने से डरता हूँ क्योंकि वो गाना बहुत ज़्यादा तेज़ बजाते हैं
हाँ,
हम्म।
बात भी नहीं कर सकते
और उनको कम करने बोलो ना तो लगता है कि वो आके एहसान भी करते हैं, हाँ कर देता हूँ, पर होता नहीं है कम।
और हल्का सा कम कर देंगे इतना कि आपको पता भी नहीं चलेगा।
हाँ, वो कितनी देर में फिर वापस आ जाता पता नहीं चलता।
जितना हमारे यहाँ एसी कम किया है बोलने पे, हाँ वैसे ही।
हाँ, कह सकते हो। मेरे ठेहुना घुटना जो है शून्य हो चुका है।
हाँ। हाँ तो एक जैसे एक पार्टी थी उसमें एक दोस्त ने कुछ ज़्यादा ही रसायन ले लिया तो वो बोला लेकिन जिम्मेदार आदमी था उसने कहा यार अब जो है ड्राइव करना ठीक नहीं है। तो उसने ओला से कैब बुलाई और कैब से वो अपना निकल गया। फिर लोगों ने उसको फ़ोन करके बोला कि यार पार्टी तो तेरे ही घर पे चल रही है। <laughs> तू किधर गया?
तो पहले पार्टियाँ बहुत होती थी अब धीरे धीरे तुम भी देख रहे होगे तुम्हारे सर्कल में बहुत कम हो, हो गया था वो।
हम्म। हम्म।
अब लोग फ़ोन पे मैसेज पे बात कर लेते हैं उनको लगता है ठीक है एवरीथिंग is fine.
हम्म।
पहले ऑप्शन होता था कि मिलना ही एक ऑप्शन होता था क्योंकि आपको मोबाइल नहीं होते थे।
हम्म।
तो लेट्स पार्टी मिल लिए।
वो आपने कभी देवरिया गोरखपुर वालों के साथ पार्टी की है?
उधर ही के लोग होते थे ना ज़्यादातर।
तो क्या कि कहीं पर ये सड़क किनारे एक स्कॉर्पियो लगा के पार्टी कर रहे थे। एक दोस्त का बताया किस्सा है। तो उसमें क्या है कि चीज़ें चल रही थी तो उसमें आमलेट, भूजा, नमकीन ये सब चल रहा था। तो भूजा वूजा का वहाँ बड़ा एक मान्यता है।
हाँ।
तो पुलिस वाले आए, देख लिया पुलिस वाले तो उन्होंने खटखटाया, दरवाज़ा खुलवाया। तो जब दरवाज़ा खोला है ना उसका तो उसमें से दम किए हुए पानी का और प्याज का भभका आया है। और इसने जाके गाड़ी में बताया है अपने बॉस को कि साहब लगता है गड़िया ही पी ली है।
इतना बपका मार रहा है।
प्याज ना, बहुत सारे लोगों को पता नहीं क्या प्रेम होता है कि हाँ उसमें क्या होता है कि किसकी बदबू कौन छुपा रहा है ये पता नहीं चलता।
हाँ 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 हम्म। गजब महकता है।
कौन सी वाली?
हाँ एक्सप्लोजिव है।
चिट्ठियों की ओर बढ़ें। सबसे पहले YouTube पर जो कमेंट आए हैं, कौशलेंद्र सिंह का कमेंट है कि पांडव दे दो केवल पाँच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, खांचा दे दो केवल पाँच जाम, रखो अपनी बोतल तमाम। माधव गुर्जर विदिशा का कमेंट है, जय हो जय हो जय हो, तीन तालियों को जय हो। पहलो परिचय सरपंच साहब के साथ तीन ताल की एक रील देख के भाई और अब आदत सी हो गई। ताऊजी खांचा खान कक्का सरदार बड़े पतों बड़े पतों नहीं काय मनो देख के ऐसो लगतो कि हम और हमारी लड़क मंडली ठंडी रात में खेत पे पानी देते भय, अलाव पे बैठ के रात काटवे काजे जो बकलोली करते थे और वाको जो मज़ा ज़िंदगी में छूट गयो थो वो तीन ताल में आन लगो। और बड़े दिनों बाद कुछ पुराने दोस्तों से दिवाली पे मिल भी लो, बड़ो मजो आयो, सबको धन्यवाद। माधव गुर्जर विदिशा।
शुक्रिया माधव।
अच्छा, विदिशा एक ऐसी जगह है जिसकी भाषा ना बुंदेली है, वो मतलब
विदिशा एक ऐसी जगह है जो पता नहीं है कहाँ है। विदिशा देश के केंद्र में है बिल्कुल। हमारी संस्कृति सभ्यता सबके केंद्र में है, पर कभी भी ऐसे घमंड करते हुए नहीं देखा होगा विदिशा वालों को। मध्य प्रदेश में के मध्य में होना त्रासदी है उनके लिए।
हम्म,
वहाँ पे बहुत
बड़े बड़े लोग आते हैं वहाँ से।
बड़े बड़े लोग आते हैं, वहाँ जगह भी बहुत अद्भुत है वो। सचमुच में केंद्र है।
अच्छा मैं गया नहीं।
बौद्ध
हम्म।
प्राचीन काल के अवशेष, लोग बहुत मीठे, बहुत ही गंभीरता वाले और बुद्धि भी ऐसी ना, सरल और जटिल दोनों। कभी कभी तो आश्चर्य होता है। मैं दो बार गया हूँ विदिशा, फिर किसी और दिन बात करेंगे।
<clears throat> डॉक्टर दिनेश कुमार शर्मा का कमेंट है, तीन ताल के महारथियों को नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, आप तीनों को नया नाम मुबारक हो। इस बार मैं यात्रा में था और तीन ताल देखने में लेट हो गया। आज सुबह जब मैं जाएगा तो मेरी पत्नी नीलम बोली, जब मैं जागा तो मेरी पत्नी नीलम बोली, आज आपने अपना तीन पत्ती नहीं देखा। एक मिनट सोचा और फिर मैंने कहा, तीन पत्ती नहीं, तीन ताल। तो आपको इस तरह एक और फ़ैन मुबारक हो। जय हो जय हो जय हो। दिनेश कुमार शर्मा, मैक्सिको के कैनकुन शहर के खूबसूरत बीच से।
डॉक्टर साहब, तीन पत्ती भी है।
Thank you Dinesh ji.
<laughs> इसमें क्या है? इस बात में एक बात खांसी है।
कहाँ सी है?
और दूसरी बात सरदार की खांसी है।
आ
यार हम, हमको भी हो जाएगी, टेंशन मत लो।
हाँ आज लग रहा है तीनों लोग निपटेंगे।
हम्म, मज़े ही रहेगा। फिर इसी लैंग्वेज में बातें करेंगे हम।
जिस तरह के पिघल पिघल के मैं जम रहा हूं ना,
हम
बहुत ठंड है यहाँ पे, लेकिन ठंड की वजह क्या है ये भी बता ही दो। एसी बहुत तेज है, ऐसे लोग सोचे कि दिल्ली में बहुत ठंड पड़ रही है।
ठंड की वजह एसी है। नहीं नहीं, दिल्ली में कहाँ भैया।
एसी बहुत तेज है कि तीन पत्ती इस बार।
और लोग कहेंगे एसी मैनेज क्यों नहीं कर सकते? अब उनको बहुत टेक्निकल समझाना पड़ेगा, भैया सर्वर रूम होता है, ये सब सब नहीं हो पा रहा है मैनेज, करेंगे कुछ इसका परमानेंट जुगाड़। अगली चिट्ठी है मिस्टर राइट की, वो कह रहे हैं जय हो, आज फिर एक किस्सा बताने का दिल किया जो मैंने अभी आज आपके ट्विटर स्पेस में जाने के बाद याद आया। किस्सा है रेल का। हुआ यूँ कि एक बार मैं अपने दोस्तों के साथ हैदराबाद जा रहा था। हम अपनी सीट पे जाके बैठ गए। देखा कि टीटी कई लोगों से सीट के बदले नगद नारायण ले रहे थे। तब पता नहीं कहाँ से मेरे दोस्त पिंटू को शरारत सूझी। उसने बोला चलो टीटी के मज़े लेते हैं। हम भी तैयार हो गए। हमने उसे उसने हमें निर्देश दिया कि तुम लोगों को ये बोलना है कि टिकट तो तुम्हारे पास है। अब चूंकि हमारा टिकट खिड़की वाला था तो टिकट दिखाना अनिवार्य होता था। टीटी साहब आए, हमारा <coughs> टिकट भी उन्होंने मांगा तो पिंटू ने पूरी तबीयत से टिकट खोजा पर टिकट नहीं मिले। टीटी बार बार टिकट के लिए बोले, पिंटू सारे सामने खोले पर टिकट ना दे।
पंद्रह मिनट के बाद टीटी साहब ने दुखी होकर बोला कि अब तो पर्ची बनेगी। पिंटू ने धीमी आवाज़ में बोला, बना दो। टीटी साहब ने पर्ची बनाना शुरू किया। पिंटू तुरंत बोला कि एक बार और खोजता हूँ। और फिर पाँच मिनट बाद बोला, नहीं मिला पर टिकट तो लिया है। फिर टीटी से थोड़ी बकझक की। अब तक कई सारे लोग दर्शक बन गए थे। टीटी का धैर्य जवाब दे दिया और उसने पर्ची बनाना शुरू कर दिया। और जैसे ही पर्ची बना के उन्होंने पिंटू को साइन करने को बोला, पिंटू ने अपनी आस्तीन में से टिकट निकाल लिया। अब टीटी की हालत ख़राब, क्योंकि पर्ची तो बन चुकी है, रिकॉर्ड तैयार हो गया, पर अब उस पर्ची के पैसे कौन देगा? वो पिंटू पे पिल पड़े। किंतु यहाँ दर्शक लोग सब बोले, जब बच्चे के पास टिकट है तो पैसे क्यों देगा? इस बात पर फिर दस मिनट बकझक चली और अंत में टीटी जी को खाली हाथ जाना पड़ा और उनकी कमाई का एक घंटा इस तरह बर्बाद हुआ, ऊपर से पर्ची की चपत लगी सो अलग। अगली चिट्ठी है एक ऑडियो चिट्ठी बेताल की।
जय हो Teen Taal फ्रॉम बेताल। कुछ शिकायतें हैं आपसे। एक तो पहली शिकायत है जो आप स्तर गिराने की बात करते हैं, काहे गिराना चाहते हैं भाई? बुलशिट बुलशिट ही अच्छा है, पिगशिट ना हो तो अच्छा रहे, क्योंकि एक हमारे यहाँ कहावत है, सुअरी का गू न लीपे लायक न पोते लायक, ध्यान रखिए। बाकी पुराने शो देख के अभी भी अच्छा लगता है, लेकिन नए वालों में कुछ और इम्प्रूव हो सकता है। जय हो।
कह रहे हैं कि नीचे कितना नीचे ले जाएंगे।
अच्छा नीचे, अरे क्या करें, प्रयास तो रहता है पर हाँ, पर आपने इस और भी चीज़ें अगर कुछ कमियां बताएंगे
हम्म कोशिश जारी है।
हम्म।
तो हम ज़रूर दूर करेंगे। कोशिश तो ये रहती है कि आपको अच्छा लगे, इतना आराम से गपशप हो,
हाँ।
पर ये बात है कि आ, मेरे लेवल के चुटकुले जो हैं वो थोड़े से
नहीं नहीं, मेरे लेवल पे है।
नहीं नहीं।
वो थोड़े से नीचे हैं, पर वो बहुत इंक्लूसिव हैं।
हाँ।
ये तो देखिए, इलिटिस्ट नहीं है, हम ट्रंप के लेवल का है।
हाँ। हाँ।
तो माफ कर दीजिए उसको, इग्नोर कर दीजिए। कुछ चुटकुले ऐसे होंगे, कुछ बातें भी ऐसी होंगी जो आपके लेवल की नहीं होंगी।
हम्म
कोशिश यही है कि हम जहां भी निकलते हैं हमको हमारे बहुत ज़्यादा ऊंचे लेवल की बातें सुनने को मिलती है। हमारे मंत्री से लेके संतरी तक, हमारे बॉस से लेके हमारे जूनियर तक, हमारे पान वाले से लेके <clears throat> परचून वाले तक,
हाँ।
हम्म।
हर आदमी हमको बहुत गहरा गहरा ज्ञान दे देता है। तो Teen Taal में हम कोशिश करते हैं कि हाँ हाँ कि उतना गहरा नहीं, उससे भी ज़्यादा नीचे चले जाएं
लाइट कर देते हैं मूड को मूड को लाइट कर देते हैं।
हम्म।
और ऐसी बात करें जो बहुत ज़्यादा कंधे पे जो है वजन महसूस ना करवाए।
हम्म।
तो उसमें कभी कभी ऐसा लगेगा कि यार ये क्या है, क्यों ही करते हैं ये ये सवाल हम भी पूछते हैं
हाँ, मुझे भी ऐसे ख्याल आते हैं।
कई बार। इनफैक्ट कई बार मैं मैं लोगों को भी बोल चुका हूँ, ये भी यहाँ तक बोल चुका हूँ कि वक्त आ गया है इसको समेट देने का, क्योंकि क्या ही कर लेंगे बात।
<clears throat> नेचुरल है। हम्म। हम्म।
पर आप ही लोग हैं जो इसको खींचे जा रहे हैं, हम नहीं खींच रहे इसको।
हम लोग तो सिर्फ सूत्रधार हैं कह सकते हैं।
हम्म।
नहीं, सच, सचमुच में ये तीन ताल टीटी स्टाफ ही चला रहे हैं।
हाँ।
हम्म।
वो इसलिए कि अगर लोगों को मज़ा आ रहा है या कानपुर में जैसे मज़ा आ रही है तो तब तक ये चल रही है।
हम्म। हम्म।
आज भी देखिए हमारे बड़के भैया है ना उन्होंने मिठाई का डब्बा दिया है।
हाँ और दूसरा भैया की कहा है कि आप जब घर से निकलोगे, कुछ भी बजाओगे, दलजीत सिंह बजाइएगा, आपके पसंद का है, बहुत बढ़िया चलेगा, लेकिन अगला वाला अपने आप बी प्राक बजने लगता है। क्या करे? Fast forward, next song please, skip it, skip this, ऐसा करके थोड़ा सा इग्नोर कर दीजिए अगर नीचे जा रहा हो तो, क्योंकि जो हो चुका होता है उसको तो उठाना बहुत मुश्किल है।
hmm. हम्म। हाँ मतलब हाँ। हम्म।
एक दिन तो सबको उठना है, तीन ताल भी उठ जाएगा।
हम्म।
हम्म। हम्म।
बट थैंक यू, मैं इससे बहुत खुश हूँ इस एक बात से कि हमको जो चिट्ठी आती है ना, सब में यही होता है, कितना बढ़िया लगता है, कितना मजा आता है।
हम्म। हम्म।
थोड़ा सा बैलेंस जो है ना
हाँ।
हाँ रहना चाहिए।
बिगड़ रहा है, तो आप लोग हाँ सब देखना, बैलेंस लाइए, कुछ बताइए हमको भी।
बैलेंस। हम्म। कुमारे चाचा की चिट्ठी आई है। ताऊ को चरण स्पर्श, खांचा को राम राम, सरदार को हैंड शेक। दीपोत्सव का अंत हो चुका था।
यार हमरा नाम ताऊ है, हम मतलब सही में ताऊ नहीं है।
चरण स्पर्श करने लाग रहे हैं सारे।
हाँ, चरण स्पर्श ना करो भाई, हमसे भी हाथ मिला दिया करो कभी कभी।
हाँ हैंडशेक कर रहे हैं।
दीपोत्सव का अंत हो चुका था और मैं पुनः अपनी कर्मभूमि की ओर लौटने की रूपरेखा तैयार कर रहा था। सभी साज और सामान, कपड़े और मिठाई को करीने से बांध दिया गया और इस बार एक और एक और पंथक को भी ध्यान से सहेज के रखा गया, जिसका नाम था तीन ताल का दिवाली वाला एपिसोड और साथ ही जंगल जिंदाबाद भी। 5G की दुनिया में भी दोनों डाउनलोड कर लिए गए थे ताकि बीच में तमाम नेटवर्क कंपनियों की गाली कम खानी पड़े। मेरे विचार से जैसे जैसे यात्रा कोच में महंगी होती जा रही है, वैसे ही उबाऊ भी होती जा रही है। एक और यहाँ जनरल में आराम नाम की चीज़ नहीं, किंतु मनोरंजन और किस्से कहानियों के अंबार हैं। और दूसरी ओर सबसे महंगे डब्बे में मन भर के आराम तो है, लेकिन कोई किस्सा नहीं, कोई कहानी नहीं। वैसे तो इस जीवन में, जिसे अभी जीवन कह भी नहीं सकते शायद, रेल यात्राओं का योग दूध के दांत उगने से भी पहले शुरू हो चुका था, लेकिन जिन यात्राओं ने बहुत कुछ जोड़ा घटाया वो कॉलेज में शुरू हुई। उन दिनों शहर भिवानी से दिल्ली की ओर रोज़ सवेरे पाँच बजे पैसेंजर ट्रेन चलती थी और तमाम कामगार, कर्मचारी, व्यापारी, विद्यार्थी सवेरे दिल्ली जाते और कुछ शाम को इसी ट्रेन से वापस भी आते। इसके पहले हमेशा यही ज्ञान सिखाया गया था कि अनजान लोगों से कुछ भी लेकर खाया पिया ना जाए आदि आदि, लेकिन टीआरबी नाम की इस ट्रेन ने सभी रटे रटाए ज्ञान की धज्जियां उड़ा दी। <clears throat> भिवानी से रोहतक आते आते एक नींद ले लेते थे और उसके बाद शुरू होता था असली खेल। असलियत में ये ट्रेन नहीं चलता फिरता गांव मोहल्ला था, जहां एक और पत्ते बट रहे होते थे और सीप नामक अत्यंत रोमांचक खेल खेला जा रहा होता था। कुछ धुरंधर लोग कोटपीस भी खेलते थे। इसी ट्रेन के एक बोगी में प्रतिदिन हनुमान चालीसा का सशस्त्र पाठ किया जाता था, <laughs> जिसमें सबसे प्रमुख शस्त्र था मंजीरा, क्योंकि उसे बैग में रखने के लिए ज़्यादा विचार नहीं करना पड़ता था। दूसरी ओर तीन ताल सरीखी बतकही के दौर भी चलते थे, जिसमें कब ताल दो से बीस होकर के बेताल हो जाता था पता नहीं चलता था। यहाँ एक दुनिया में लोग आंखों में धूल झोंकने के लिए जाने जाते हैं। बहादुरगढ़ में एक ताऊ आते थे और एक निशुल्क आयुर्वेदिक दवा आंखों में डालते थे। पहले पहल तो शंका से कभी ट्राई नहीं किया, लेकिन जब कई दिन हुए तो समझ आया कि ताऊ की दवा वाकई सुरक्षित है। सवेरे जो दूधिए पैसे कमाने के लिए हरियाणा से दिल्ली को दूध पिलाने जाते थे, उनमें से कई वापसी में उन डब्बों में पानी भर लेते थे और ट्रेन में जल सेवा करते हुए पुण्य कमाते थे। फौज के सचिवालय के, दुकानों के, महाविद्यालयों के न जाने कितने अधिकारी और कर्मचारी इस ट्रेन में ज्ञान की गंगा को भिवानी रोहतक से लाकर के दिल्ली की यमुना में मिला देते थे। शुक्रवार में वापसी का माहौल काफ़ी अलग होता था, जो साक्षात तो कभी नहीं दिखा, लेकिन शनिवार को बीपी और आरएस, मानिंद लोग इसका अर्थ जानते ही होंगे, के साथ धूम्र दंडिकाओं के अवशेष मिल जाते थे।
ब्लड प्रेशर एंड राज्यसभा। हाँ।
कभी कभी किसी के घर बच्चा या शादी हुई तो आसपास में लड्डू भी बांट दिए जाते थे और बताया जाता था कि फला जगह बैठने वाले अंकल के बेटे की शादी की मिठाई है। और कुल जमा यही सब इस ट्रेन को जीवंत बनाते थे। बहुत सालों से इस ट्रेन में जाने का सौभाग्य नहीं मिला, लेकिन शायद अब भी वो जीवट बाकी होगा इस ट्रेन में, और आज भी ताऊ शायद आंखों में दवा डालते होंगे। समय में लंबी और अनुभव में छोटी, अब की यात्राओं के किस्से कभी और। और हाँ दलबीर भाई, राम राम, इसी कोई तावल तो ना है, फिर भी आपकी दुआ खातर धन्यवाद। सप्रेम कुंवारे चाचा।
Thank you चाचा।
Thank you चाचा।
यार वो चित्र जो आपने पेश किया ना, अब तो नहीं होगा।
हम्म।
हाँ।
अब नहीं होगा मुझे
मैं निराशा के साथ बोल रहा हूं कि आशा के साथ बोल रहा हूं पता नहीं, पर वो जीवन, ये जीवन नहीं, अभी सब लोग मोबाइल में लगे होंगे, हर आदमी, ताऊ भी आंखों में जो दवा डालने वाले होंगे वो अगर आएंगे भी तो पता नहीं कितने लोग डलवाएंगे।
बदल चुका है। हाँ। मोबाइल में ही आंखें गड़ा के बैठे।
जीवन बदल चुका है, पर वही जीवन अब भी है।
हम्म।
बट आरएस और बीपी अभी भी वैसे ही है।
हाँ, जीवन का बेटा आशा के किरण कुमार।
हम्म। मैंने एक बार एक ट्रेन में देखा, ऐसी एक लोकल ट्रेन थी, ये ई एम यूज़ चलती हैं दिल्ली मेरठ और और उसके लिए एक अलग किस्म की सहिष्णुता भी चाहिए।
हम्म।
कई लोग आहत भी हो सकते हैं क्योंकि वो एक क्षेत्रीयता पर कमेंट है, पर वो एक गाना है और चार पांच लोग गा रहे हैं एंड then लोगों ने ज्वाइन कर लिया उनको, क्योंकि गाना बहुत सिंपल है। वो ऐसे शुरू होता है, ताली बजती, गाड़ी में बैठे दो बंगाली, दो बंगाली गाड़ी में बैठे।
हम्म।
अब ट्रेन चल रही है, गाड़ी में माछ भात माछ भात होए रे, फिर इसी को चेंज कर दो, गाड़ी में बैठे तो पंजाबी। अब पंजाबी भी वो है, वो रिलेट कर रहा है, दूर से सुन रहा है, खुश हो गया, स्माइल पास किया जो गा रहा है उसको।
हम्म।
दो पंजाबी गाड़ी में बैठे, गाड़ी में छोले चावल छोले चावल होए रे। तो आप लेते आइए व्यंजन और उसको अनंत, और
हम्म।
खींच सकते हैं हम।
जब वो खत्म कोई रह गया, आप खत्म कर दो, उसी में कोई अरे आसाम रह गया, आसाम हमारा, हम गाएगा, <laughs> तो वो अपना ले आया एक।
हमारा
अट्ठाईस राज्य तो हो गए।
हाँ, कितनी जबरदस्त सामूहिक।
लेकिन देखना वो दो ही दो ही रखते हैं दो बंगाली। ये तीन होंगे तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ़ इंडिया हो जाएगी।
बहुत सही।
बहुत बढ़िया भाई इस दृश्य के लिए। और कब मतलब हमने रेल के दृश्यों पे कई बार बात की क्योंकि वो मिनी भारत होता है, और दो तीन बार हम बात कर चुके हैं, पर ऐसा लगता है कितना बात करने को छूट गया है, तो फिर कभी करेंगे इस पर।
हाँ हाँ।
अभी तो रेल के बारे में बात करने का मन ही नहीं करता है। छठ खत्म हो जाने दो। जो, जो तस्वीरें हैं उसका दर्द थोड़ा कम हो जाएगा तो फिर बात करेंगे।
अगली चिट्ठी है हाई फन की, जिसको उन्होंने एच आई जी एच बीच में एक हाइफन लगाया है एक्चुअल, और फिर फन लिखा है। हाइफन की चिट्ठी, पुराना तीन तालिया नवेडा बंगलोर से, किंतु चिट्ठी पहली। प्रोक्रेस्टिनेशन की कसम, एक प्रण लिया था कि जब तक पूरे एपिसोड न निपटा दूं खत न लिखूंगा।
आज ही हमने आलस्य पे बात की थी।
Today I caught up to the latest. पुरानी चिट्ठी जीवियों के अभिमान पर आघात और एक कब्ज का निवारण करते हुए प्रस्तुत है ये खत। पुराने चिट्ठी जीवियों के अभिमान और आघात पर और कब्ज पर निवारण करते हुए ये खत। बाँछों से मेरा परिचय मुहावरे के रूप में बचपन में ही हो गया था, किंतु इसका मतलब न जानने की ग्लानि राग दरबारी पढ़ने तक रही। <clears throat> जब श्रीलाल शुक्ल को नहीं पता तो हम भला किस खेत की मूली हुए। तभी से धारणा बना ली कि हर चीज़ को जानना भी ज़रूरी नहीं है, इसलिए तीन ताल के बिजार को सुनकर के गिल्टी प्लेजर होता था। फिर एक दिन ताऊ के बंदर से परिचय हुआ और हमने कहा अब ती आओ। <laughs> पुराना रेफरेंस है बहुत। तब से मैं बंदर और बिजार के रचयिता तीनों ही मुतमईन हैं। ताओइज्म का फैन हूँ। इसका एक महत्वपूर्ण कारण ताओइज्म का अनुसरण या प्रचार करने की अनिवार्यता का अभाव है। वाह। दुद्धि का मैं कृतज्ञ हूँ और दुद्धि को खांचा का होना चाहिए। Jaiswal and sons and daughters से अनुरोध है कि बाजार के बीचों बीच एक स्मारक तामीर करवाया जाए जिसमें खांचा का साइकिल और चिलम के साथ एक, एक मुजस्समा हो, जहां बरसों बरस लगेंगे तीन तालियों के मेले।
Teen Taal में Jaun Elia की बात तो कई बार हुई और होना स्वाभाविक है, किंतु इस खत का अंतिम पूर्ण विराम लगा चाहता है। इन शब्दों के साथ परवीन शाकिर को याद करते हुए Teen Taal के समूह से जुड़ने की आकांक्षा को पोस्ट रिटायरमेंट की बकेट लिस्ट से निकालकर यहाँ प्रस्तुत करते हुए आवेदन। Teen Taal, तीन तालियों, ताऊ बाबा खानचा सरदार गुलाब भाटी का होने के लिए धन्यवाद। पिछले एपिसोड में बापू बहुत विचलित रहे और अंत तक मुनरो की तरफ तिरछे हो चुके थे। जय हो, जय हो, जय हो।
टिल्ट हो गया तो वो झुक गया तो उस तरह।
इस खत का अंतिम पूर्ण विराम लगा चाहता है। इस, इस, इस ये उन्होंने परवीन शाकिर से लिया है खत के आखिर।
जय हो जय हो जय हो।
जय हो।
एक बात मुझे जम गई यार कि बाछों का मतलब श्रीलाल शुक्ल को भी नहीं था, हमें भी नहीं है, और क्यों जानना ही है, हर हर चीज का मतलब क्यों जानना ही है।
हम्म। नहीं पता। हाँ। हम्म।
ये जीवन का एक ऐसा सत्य है ना जिससे मैं अभी अभी परिचित हो रहा हूं।
हाँ। हम्म।
हम हर चीज को शब्द दे देते हैं और हर शब्द को अर्थ, और ये शायद हमारे हर चीज से परिचय में बाधा बन जाता है।
हम्म।
कभी आसमान को देखो, निहारो, और आसमान आसमान या आकाश शब्द आने ही मत दो, स्काई मत आने दो। चिड़िया को उड़ते हुए देखो और चिड़िया शब्द ना आए दिमाग में।
हम्म।
कभी जो आप देख रहे हो उसे शब्द ना देकर देखो,
ओ, वाह।
बिना परिभाषा के देखो।
बढ़िया।
हम्म।
ये नहीं कि ये नीला रंग है। हम जब शब्द देते हैं ना, तुरंत उसका सेंटेंस बन जाता है मन में, और सेंटेंस पैराग्राफ, चैप्टर, कहानी।
फिर एक किताब बन जाती है।
प्यार को प्यार ही रहने दो, कोई नाम ना दो वाला एग्जाम्पल कभी जीवन में किसी दिन आराम से कहीं बैठकर देखना कि पांचें खिल गई, बस
हम्म।
वही एक्शन जो है ना, should be your moment of joy. उसको परिभाषित कर या कभी-कभी परिभाषा को चित्र देना।
वाह।
हमने उलझा रखा है अपने आप को, डोर को सुलझा रहा है और सिरा मिलता नहीं।
हम्म।
खैर, thank you very much.
ये जो विजुअलाइज विजुअलाइजेशन के खांचे हैं, ये कितनी इनकी भी चौहद्दियाँ हैं जो मतलब आप कह रहे हैं ना कि जो आप किसी चीज़ को भाषा या चित्र में ही समेट कर देखते हैं तो वो सीमित करता है कई बार।
हाँ,
इन्होंने जो एक रेफरेंस दिया ना अपती आओ, वो सीज़न वन का है।
हम्म।
उसमें क्या है, वो एक कानपुर में हमारे भैया होते थे, तो वो थोड़े उम्र दराज थे और अपने उम्र से काफ़ी कम बच्चों के साथ क्रिकेट खेलते थे।
हम्म।
और थोड़ा सा उनके ज़ुबान में शुरू से एक थोड़ा सा वो था कि हल हल्का सा तुतलाते थे वो, मतलब उतना मैं भी तुतलाता हूँ।
हम्म।
तो <clears throat> वो बैंडेड लगा के आते थे दो उंगलियों पे, दोनों उंगलियों को जोड़ के बैंडेड लगाते थे जब भी खेलने आते थे। जैसे और लोग गियर वीयर पहनते हैं तो खैर कॉस्को टेनिस बॉल में तो नहीं, बट वो बैंडेड लगाते थे।
उंगली में हाँ।
उनका आता था इससे स्पिन होती है। <laughs> तो उनसे ना कैच नहीं पकड़ा जाता था, वो बाउंड्री पे लगाते थे उनको, तो आया कैच आया छूट गया। तो जब छूटता था कैच तो उनके उनसे मैंने ये सीखा कि उनका उत्साह कम नहीं होता था और वो फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच के आदमी। तो कैच छूटा किसी क्या क्या भैया कोई बात नहीं अब ती आओ।
अब दिया।
तो जीवन में ये बहुत है कि चलो छूटा यार अब ती आओ।
हाँ छूट गया फिर आ जाएगा।
लक्की बाबा की चिट्ठी अगली, जय हो जय हो जय हो। यूं तो हम अपने आप को चार साल तक रोके रखे कि चलो कौन ही इतना खलीफा होगा कि पत्र वत्र भेजेगा, लेकिन जिस एपिसोड में हमारे मानिंद ताऊ ने डोनाल्ड ट्रंप जी के लिए खरी खरी सुनाई थी बाबा के साथ जुगलबंदी करके, तब से सुनना शुरू किया जो आज तक कि अब तुम्हारे चचा वापस आने वाले हैं। अविरत अश्रांत अविस्मरणीय धारा चल रही है मौज की। हमारा नाम है लक्की बाबा, ज्ञान पेलने की आदत से दिया हुआ उपनाम, फ्रॉम पोरबंदर, जिसको दुनिया महात्मा गांधी और ताऊ संतोख बेन जडेजा की वजह से जानते हैं। अभी हाल फिलहाल खुशहाली इंडेक्स में कानपुर कानपुर से सिर्फ दस पायदान आगे लिस्बन पुर्तगाल में जीवन निर्वाह चल रहा है। बात तो बहुत है बतियाने को, लेकिन एक ही पत्र में इतना कुछ आएगा नहीं। तो एक किस्सा मेरे दादा यानी पिता के पिता का सुना सुनाया हुआ ये बता करके पत्र को समाप्त करूंगा। तो बात यह है कि मेरे दादा को था शिकार का शौक और वो अपनी गन लेकर घोड़े पे या पैदल आसपास के खेत जंगल में खरगोश, तीतर, सुअर या जो भी जानवर मिल जाए उसको मार के पका के अपने हमउम्र दोस्तों के साथ बैठ के खाया करते थे। जब हम दस साल के हुए तब तक तो उन लोगों ने उन लोगों के दांतों ने जवाब दे दिया था, थोड़े निपट भी लिए थे और थोड़े हिलडुल के निपटने को तैयार थे। तो एक बार दादा ने कोई भेड़ पकाई और दोस्तों को बुलाया खाने पे। तो एक तो जब ना जब हम कहते हैं जानवर का मांस खा कि बकरे का मांस पकाया तो मतलब नहीं ठीक लगता है। जब आप जानवर ही पकाते हो ना तो थोड़ा प्रो लगता है
हाँ
भेड़ पका दी हाँ।
किसी ये मतलब ओजी ओजी लगता
हाँ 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 हाँ।
हम्म।
है एकदम ओरिजिनल गैंगस्टर। तो एक बार दादा ने कोई भेड़ पकाई और दोस्तों को बुलाया खाने पे। तो जब खाना आधा हो गया तब मेरे दादा को शरारत सूझी और उनके एक दोस्त की प्लेट में पास में पड़ी हुई प्लास्टिक की गुड़िया का एक पैर तोड़ करके डाल दिया। अब वो बेचारे हर बार तरी में सराबोर प्लास्टिक के पैर को उठाएं और टूटे फूटे दांतों से तोड़ने की कोशिश करें। <laughs> लेकिन वो निकला अंबुजा सीमेंट की दीवार जो टूटे ही नहीं। ऐसा तकरीबन <coughs> आधा घंटा घमासान चला और हारते हुए मेरे दादा को बोले, मालदेव जो मेरे दादाजी का नाम था, मालदेव ये याद रखना कि तूने आज बुढ़ी भेड़ का गोश्त खिलाया है। और गुस्से में उठ करके चले गए। लकी बाबा जय हो जय हो जय हो।
बढ़िया है।
लकी बाबा मज़ा आ गया यार।
भाई यार किससे सुनाओ, आपके पास तो खाने लग रहा है, भेजो।
हाँ बढ़िया है बहुत ही।
आपके आपके दादाजी और उनकी फ्रेंडशिप
बहुत बढ़िया।
बहुत मज़ेदार कहानी थी।
अगली चिट्ठी है ओबीडिएंट एकोलाइट।
क्या बढ़िया नाम रखते हैं।
ओबीडिएंट एकोलाइट, आप सभी तीन तालियों को प्रणाम। अत्र कुशलम तत्रास्तु। मेरा नाम ओबीडिएंट एकोलाइट, आपका नियमित श्रोता। ये मेरा आपके therapeutic not at all bullshit podcast पर तीसरा पत्र। पिछले एपिसोड में आप लोगों ने बात किया कि आफ्टर इफेक्ट क्या होता है, तो उससे जुड़े दो किस्से। हम सभी मित्र अब दिवाली मनाने अपने घर आ चुके हैं और हम सब मानिंद लोग एक जगह इकट्ठा होकर के दम किया हुआ पानी का सेवन नहीं कर सकते, तो हम लोगों ने जैसे तैसे एक दूसरे को मनाया। परंतु पिछले हफ्ते मेरे दोस्त अपूर्व, वही अपूर्व वही अपूर्व जिसने बोला था कि जश्न रेख्ता से ऊपर क्या है बे, उसका जन्मदिन आया। बहुत कोशिश की लोगों को समझाने की और बताने की कि भाई यहाँ पर नहीं होगा, पर हमारे मानिंद लोगों का प्लान कुछ और ही था। प्लान सुनिए। प्लान ये था कि हम सब अपूर्व के जन्मदिन पर इकट्ठा हों और एक साथ घर से दूर खुले मैदान के नीचे रसरंजन करें। सभी लोगों को ये बड़ा प्लान पसंद आया, लोगों ने अमल भी किया। अब cut to half party scene. सभी दोस्त खुश हैं, हो हल्ला हो रहा है, नमकिया हुआ पानी चल रहा है। अचानक नजर आया दूर से आता हुआ पुलिस का गाड़ी। अब काटो तो खून नहीं, क्योंकि जब प्लान बन रहा था तो किसी ने ये नहीं सोचा था कि कानून व्यवस्था भी कोई चीज़ है। तो जैसे तैसे पुलिस की गाड़ी हमारी ओर बढ़ी, वैसे वैसे लड़के अपना अपना गिलास लेकर के भाग खड़े हुए। कुछ हिम्मती रोक करके पुलिस वालों से बात करने लगे, उनमें हमारा दोस्त अपूर्व भी शामिल था। उसने बोला कि सर हमारा हैप्पी बर्थडे है, और हाथ मिला लिया गाड़ी में बैठे इंसान से, और उसने कहा हैप्पी बर्थडे टू you, आप सब मानिंद लोग हैं, शोर मत कीजिए, बाकी इंजॉय चलते रहना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं।
देखिए।
इतना कहकर के वो चले गए। उनके जाने के बाद हम सभी लड़कों के बीच में पता नहीं किस चीज़ का आफ्टर इफेक्ट था, ऐसा लग रहा था कि हम आज आज़ाद हैं और ये मैदान हमारा है, हम यहाँ जो करना चाहें वो कर सकते हैं। थोड़ी देर के लिए ही सही, उस जगह पर ऐसा लगा कि हमारा राज है, बाकी तो खानचा समझदार हैं। <laughs> ये फीलिंग तो आपने कई बार ली होगी। दूसरा किस्सा, पार्टी खत्म हुई, या ऐसा बोलेंगे जब पार्टी से रुखसत हुए तो सब अलग अलग शबाब पे थे। तभी हमारा एक दूसरा दोस्त जिसको मैंने तीन तालियां बना दिया है, मेरे पास आया, दुनिया भर की बातें की और जाते जाते बोला कि सुनो गुरु, बहुत कमाल का चीज़ दिए हो तुम हमको तोहफे में।
हमारे दिमाग में चल रहा है कि यार भाई इसको तो बर्थडे भी नहीं था, इसको क्या दे दिए हम। थोड़ी देर गौर करने में समझ आया कि Teen Taal का बात कर रहा है। उसने बोला कि भाई यही जीवन, उसने बोला कि भाई यही तीन लोगों ने मेरी ज़िंदगी को संभाल रखा है। मेरे जीवन में बहुत कुछ ऊपर नीचे चल रहा है। जब भी खाली समय होता है, कहीं से कुछ समय नहीं आता तो समझ नहीं आता तो Teen Taal चला लेता हूँ और ध्यान से सुनता हूँ इन तीन लोगों की बातें। तो खानचा के साथ सपने में बनारस घूमता हूँ, ताऊ के न्यू jokes पे हंसता हूँ और कभी कुछ और करता हूँ। तो आपका बहुत बहुत thank you. इतना सुन करके मैं वहाँ से निकला, बाइक पे था। इतना सुन करके मैं वहाँ से निकला, बाइक पर था, स्पीड ठीक ठाक थी। मेरे चेहरे पर एक विजयी मुस्कान और एक ठंडी हवा चल रही थी और मन में गूंज रहा था, शुरू करते हैं Teen Taal के सीज़न दो का सौवां एपिसोड। कमलेश
जय हो
जय हो जय
ताऊ आसिफ खान चा
जय
हो जय
सरदार।
हो जय हो। बहुत बढ़िया।
क्या बात।
बहुत खूबसूरत। <laughs> लेकिन यार
मानिंद लोग।
और पुलिस जब आई ना तो
हैप्पी बर्थडे टू you.
बहुत बढ़िया ट्विस्ट था वो।
अगली चिट्ठी है शुभ।
Suddenly my respect for the policeman has gone
हाँ मतलब ठीक है, अगर आप शोर ना करें तो ठीक है, इतना तो।
नहीं नहीं पुलिस वाले भी इंसान ही होते हैं। इंसान ही होते हैं वो भी बेचारे।
एंजॉय चलते रहना चाहिए is the best line
एंजॉय चलते रहना चाहिए। Thank you so much.
Shubh Sharma की चिट्ठी है। नमस्कार ताऊ सरदार खानचा, शुभ शर्मा बोल रहा हूँ, मेरा मतलब लिख रहा हूँ। बहुत दिनों के बाद चिट्ठी लिख रहा हूँ और ये कहना चाहता हूँ कि जो भी एपिसोड सुना है आज तक Teen Taal का कसम से मज़ा आ जाता है। मेरे छोटे भाई भी Teen Taal अब सुनने लगा है और अपने घर में सिर्फ मैं सुनता था, उसने भी देख लिया कि ये क्यों इतना हंसता रहता है, कहीं इसकी गर्लफ्रेंड तो नहीं है। फिर मैंने उसको बताया इसके बारे में, अब उसको भी लत लग गई है। अब मम्मी मुझे बोलती हैं कि तुमने इसको लत लगवा दी। मैंने उसे कितनी बार समझाया कि एक सीमा में सुना करो ये, और अब पहले से उसने कम कर दिया है सुनना। अब हम दोनों एक साथ सुनते हैं और खूब हंसते हैं। मैंने रात को Teen Taal सुनना बंद कर दिया है क्योंकि रात को सुनते हुए नींद आ जाती थी, जिससे फिर सुबह उठ कर के अफसोस होता था कि यार आधी बात तो सुनने से रह गई। मेरा आप लोगों से मिलने का बहुत मन होता है, कृपया बताएं कि आप तीनों से कैसे मिल सकते हैं। दिल्ली में ही रहता हूँ, जल्द अगली चिट्ठी लिखूंगा। Shubh Sharma.
thank you Shubh भाई, हर चीज सीमा में होनी चाहिए। शायर शायर जो भी थे उन्होंने कहा था कि कितनी सीमा हो तुम, कितना लप्पू हूं मैं, तुम उधर जाओ।
इन हाउस जोक आ रहा है बट नहीं मारूंगा बाद में। अगली चिट्ठी है बंजारा की, टेक्सास से। बहुत दिनों से ही चिट्ठी लिखने की सोच रहा था, कई बार ख्याल आया कि क्या लिखूं कैसे कहूं, पर फिर यही सोच करके रुक गया कि शायद शब्द उतनी खूबसूरती से नहीं निकलेंगे जैसा मैं महसूस करता हूं। याद है जब गांव में किसी का निधन हो जाता था तो पूरा गांव एक परिवार की तरह साथ खड़ा होता था। न कोई अपने घर चूल्हा जलाता, न किसी के घर खाना बनता। तेरहवीं के दिन सब एकजुट होकर आते और उस समय हलवाई का कोई दिखावटी इंतजाम नहीं होता था। निमंत्रण के लिए भी घर घर जाकर नहीं बल्कि किसी भरोसेमंद आदमी या दूसरे गांव के मुखिया को भेजा जाता था। मुझे आज भी वो दिन याद है जब नई पीढ़ी के बच्चों ने तेरहवीं की जिम्मेदारी ली थी।
एक हलवाई साहब थे, उन्हें लगा था कि बस 600-800 लोग ही आए थे, लेकिन उन्हें क्या पता कि हमारे गांव में तेरहवीं पर गांव ही नहीं आसपास के गांवों के लोग भी आते हैं और कचौड़ी ऐसे खाई जाती है कि तोड़ने में भी मशक्क़त करनी पड़ती है, मतलब कचौड़ी एक हाथ से नहीं टूटती। हलवाई साहब तो पहली बार इतने लोगों का सैलाब देख करके डिप्रेशन में चले गए। तब पूरे गांव की महिलाओं और पुरुषों ने बेलन और चलनी लेकर के उनकी मदद की और उस भोज को सफल किया, क्योंकि वो भोज एक का नहीं था, पूरे गांव का था। सोचा ये बातें आपके साथ बांट लूं। शहर की ज़िंदगी में ये सब पीछे छूट गया है, लेकिन आज भी हमारे दिलों में वो रिश्ते, वो अपनापन की कमी खलती है। दो लोग हैं जो किस्से सुनाने में माहिर हैं। एक शम्स ताहिर खान क्राइम तक पर हर बात ऐसे बताते हैं जैसे सब आंखों के सामने हुआ हो, और दूसरे आसिफ खान साहब, जिनके किस्सों को सुनते सुनते विजुअलाइजेशन होने लगता है। ताऊ को तो प्रधानमंत्री कार्यालय में होना चाहिए। <laughs> ऐसा ज्ञान और ऐसी गहरी समझ कि यूएन में रूस, यूक्रेन, इजराइल, ईरान के झगड़े तक रुकवा दें। यूं मानो ताऊ को भारत से सीधा यूएन के दफ्तर भेज दिया जाए। अपने अच्छे बुरे सब हाल में मुझे लिख भेजिएगा, इंतज़ार रहेगा। गुजरे हैं आज इश्क में कुछ ऐसे मकाम से, फूलों में खुशबू न थी, खाक में आराम न था। धन्यवाद। बंजारा टेक्सास से।
बहुत खूब।
बंजारे भाई, आपने जो तेरहवीं का चित्र प्रस्तुत किया, सब आंखों के सामने फैल सा गया।
बिल्कुल।
कितना दुखद आयोजन होता है वो।
हाँ,
पर पर
लेकिन उस
कैसी सामूहिकता दिखती है उसमें,
हाँ
यस।
गजब दिखती है। और वही एक दिन होता है ना जिससे गांवों में रंजिश भी होती है। मैंने ये देखा है कि मुकदमे भी हैं,
हम्म।
तो भी यस यस।
तब भी वो कि तुम्हें वो चाहिए तो दे दिया, खटिया वो आके अपनी तरफ से दे गए, तुम्हें मेहमान ज़्यादा हैं।
ना ना, मना नहीं होता। और जो इन्होंने वो चीज़ बताई नहीं कि उनके बस की नहीं थी बेलनी, तो गांव वाले आ गए, ऐसे ही होता है।
हाँ हाँ।
उस दिन किसी चीज़ पे कोई रोक नहीं होती। आप
दो, तीन चार ऐसे तख्ते लगा दिए जाते हैं।
हम्म।
उन तख्तों पर पुरुष हमारे यहाँ आटा तैयार करते हैं, बड़े बड़े उसके वो बनाते हैं, मारते हैं। और उस फिर एक तरफ चटाई बिछी होती है जहाँ बहुत सारी महिलाएं बैठी होती हैं। तो यहाँ से वहाँ तक ट्रांसपोर्ट करने का काम बच्चे करते हैं।
वो बेलने
ए आवा हो ही गए तो आएगी छुटिया बिटिया एक छोटी सी, वो लेगी, फिर वहाँ देखेगी कौन किसके पास कम है, जो बेल नहीं है महिलाएं, जिसका इतना सा बचा है उसको दे देगी।
हम्म। वहाँ पे
फिर वो तो बहुत ही सुंदर दृश्य है।
बहुत खूब।
तेरहवीं को अंग्रेजी में थर्टींथ कहते हैं, फ्राइडे द थर्टींथ।
हम्म।
तेरह को अशुभ माना जाता है।
हम्म।
हम तेरह को जन्मे थे।
तेरह नंबर मेरा फ्लैट का है, तेरहवां फ्लोर मतलब।
वो तो नहीं होगा, ट्वेल्व ए होगा।
नहीं नहीं, चौदह है उसको बोलते हैं,
हाँ वही,
अच्छा, वही फोर्टीन ए बोल देते हैं।
लेकिन जाना तो तेरहवें में पड़ता है।
यार ये अजब है, जनरली ट्वेल्व ए बोलते हैं।
हाँ।
हाँ इनके यहाँ चौदह ए है,
हाँ, इनको अलग एहसास किया जा रहा है कि आप चौदह पे हो।
और उस चक्कर में
चौदह से नीचे चौदह ए है।
<laughs>
हाँ
हम्म, उस चक्कर में गलत बिल बजा देते हैं स्विगी वाले, ये सब जो आते हैं।
हाँ
हम्म।
हाँ, कि जाना था ऊपर, एक नीचे ही दबा दी चौदह ही देख कर, फिर सॉरी सर।
लिफ्ट में क्या लिखा हुआ है?
लिफ्ट में तेरह।
अच्छा।
हम्म।
लिफ्ट में तेरह लिखा हुआ है और वहाँ जाओ तो चौदह लिखा हुआ है।
हाँ। हाँ। यूजुअली मैं बाकी
ये कंफ्यूजन तो है ये।
हम्म?
हाँ।
डिलीवरी बॉयज़ के लिए डेफिनेटली कंफ्यूजन।
ऑफ कोर्स वो दबा देते हैं।
जैसे नोएडा में भी सेक्टर तेरह नहीं है, बनाया ही नहीं।
हाँ तेरा कहीं नहीं होता।
चंडीगढ़ में नहीं है।
हम्म बनाते नहीं है।
नोएडा में भी नहीं है।
पता है ना? बारह के बाद चौदह क्यों आता है?
क्यों?
क्योंकि ना तेरा ना मेरा। चौदह।
ना तेरा ना मेरा।
हाँ।
हम्म, तेरा मुझसे है पहले का।
हम्म?
तबला चतुर्वेदी की चिट्ठी है जो आज हमसे मिल करके भी गए आए थे।
हाँ।
ताऊ सरदार खानचा को मऊनाथ भंजन निवासी तबला चतुर्वेदी की ओर से जय हो त्रिकड़ धिन। गर्मी बीत चुकी है पर सर्दी अभी रास्ते में है। पंखा चला के पतले कंबल में दुबके हुए एक पैर बाहर निकाले गर्म पानी से नहाने वाले एवं ठंडा पानी पीने वाले घर वालों के द्वारा निरंतर उलाहना सुनने के पश्चात भी टीवी में फुल वॉल्यूम में तीन ताल लगाकर ज़बरदस्ती सबको सुनाने वाले तीन तालियों की ओर से जय हो। जी हाँ, खजूर व छुहारा एक ही हैं। पके फल को पेड़ से तोड़ लेने के बाद खजूर कहा जाता है और छुहारा वो खजूर होता है जो पेड़ पर ही लगे लगे सूख कर कठोर और झुर्रीदार हो जाता है। आपने अगर वैष्णो देवी में मिलने वाले काले छुहारे देखे हो तो वो खजूर के ज़्यादा नज़दीकी हैं। अब बारी आती है किशमिश और मुनक्के की। अंगूर को सुखाकर किशमिश बनाई जाती है और इन्हीं में से अंगूर की कुछ प्रजातियों में पक जाने के बाद अंदर बीज आ जाते हैं। इन्हें सुखा करके मुनक्के बनाए जाते हैं। मैंने वो बीज वाले हरे अंगूर भी खाए हैं एक बार जीवन में। तीन ताल में चर्चा के दौरान जब भी इस प्रकार के कोई सवाल खड़े होते हैं जिनका जवाब मुझे ज्ञात होता है तो मैं कई बार सुनते सुनते अचानक बोल पड़ता हूँ। ठीक उसी विद्यार्थी की तरह जो अध्यापक द्वारा कक्षा से आसान सवाल पूछने पर तुरंत बिना पीछे पूछे बोल पड़ता है। मेरे मन में विचारों का उद्रेक सा होता है कि अभी अगर मैं आप लोगों के समक्ष होता तो तुरंत उत्तर बता पाता। अब ज़रा इंजेक्शन वाली बात पर आते हैं। बचपन से ही इंजेक्शन से डर नहीं लगता। मेरी माताजी द्वारा मुझे यह भी बताया गया कि जब मैं तीन महीने का था तब से आज तक कभी इंजेक्शन से नहीं डरा और ना ही कभी इंजेक्शन लगने पर रोया। ब्लड टेस्ट और इंजेक्शन लगने की प्रक्रिया में इतने शूल चुभ चुके हैं कि अब तो पता नहीं लगता कि मैं खुशी खुशी लगवा लेता हूँ। पर हाँ, कोविड वैक्सीन लगवाने के दो दिन तक हाथ भी उठाया नहीं जा रहा था। पर एक दो बार मेरे साथ थोड़ी अजीब घटनाएं हुई हैं। ब्लड टेस्ट के दौरान मेरी नस आसानी से नहीं मिलती, इसलिए सैंपल लेने वाले को थोड़ा परिश्रम करना पड़ता है। एक दो बार ऐसा हुआ था कि नस में न भेद कर अगल बगल भेद दिया गया। वो सैंपल वाला खून खींचा, अंदर सुई धंसाकर इधर उधर घुमाकर खून खोज रहा था। <laughs> कहीं तो होगा, कहीं तो निकला होगा चांद, और खून खींचने का प्रयास कर रहा था।
मेरे साथ एक बार हुआ है।
शायद एक दो मिनट तक सुई अंदर रहने के कारण मुझे चक्कर सा आ गया था।
ताऊ को छठ पर्व की शुभकामनाएं एवं मैं दिल्ली आ चुका हूँ। किसी दिन दफ्तर आने की कोशिश करूँगा शीघ्र ही। क्या करें खानचा, ये दुख, असाइनमेंट, इंटरनल, टेस्ट, एग्जाम खत्म काहे नहीं होता है। तब तक के लिए जय हो, विदा पुनर्मिलना है। तबला चतुर्वेदी, डॉक्टर रामलाल की गली, निजामुद्दीनपुरा, मऊनाथ भंजन, उत्तर प्रदेश। इन्होंने कहा कि मैं आने की कोशिश करूंगा, ये आए आज
आ
आ गए।
आकर के मिल, चिट्ठी इनकी पहले आ गई थी।
चुके थे, आज ही आए थे।
हाँ, तिलकुट भी खिलाए इन्होंने, बहुत स्वादिष्ट।
शुक्रिया तबला। और शूल के 25 साल हो गए,
हाँ।
हम्म।
मुझे यकीन नहीं होता। मुझे लगता है कि मैं इतना ही बड़ा था। I was today years old 25 years ago. इससे ये साबित होता है कि शरीर ही बूढ़ा होता है।
हाँ, दिमाग तो आपको हमेशा एक सा ही होता है, जिस्म आपके साथ छोड़ देता है।
मतलब बचपन में भी दिमाग इतना ही शातिर रहा होगा।
यार ताऊ फंसा देते आप
प्रवीण शाकिर, शातिर, एनीवे।
सती
हाँ,
अगली चिट्ठी है प्राइम रोमियो की चिट्ठी। सरदार ताऊ और तीसरे सामयिक तीन तालिए को झारखंड बोकारो से जोहार। मेरा नाम प्राइम रोमियो है और महीने भर से आपको सुन रहा हूँ। मैं पॉडकास्ट करीब छः सात सालों से सुनता आ रहा हूँ, लेकिन वे ज़्यादातर अंग्रेज़ी भाषा के हैं। बहुत बार मन में ख्याल आता था कि हिंदी में वैसी ढंग की चीज़ पॉडकास्ट में क्यों नहीं आती। ऐसे में जब पहली बार आप लोगों को सुनने का मौका मिला तो खुशी का ठिकाना न रहा, बहुत कुछ पीछे छूट गया था। तो तो फिलहाल पहले सीज़न को जहाँ तहाँ से सुनना शुरू किया है। ताऊ की अमूमन हर बात से इत्तेफाक रखता हूँ और खानचा की हस्ती का कायल हूँ। सरदार जी के क्या ही कहने। कभी गुलजार जी ने जगजीत जी के लिए कहा था कि जब वो गाते हैं तो शब्दों के मायने निकल के आते हैं। कुछ उसी शिद्दत से आप जब सबों सभी के ख़त पढ़ते हैं तो लिखने वाले की भावनाओं का वो उचित बोध होता है। यूँ तो मेरी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहुत कम भी नहीं है। मुझे लगता है कि हम में से अधिकतर के पास कुछ ऐसी इच्छाएं होती हैं जिसे हम पल भर के लिए एक तरफ रख देते हैं। वो पल दिन में, वो दिन सप्ताह में, वो सप्ताह महीने में, वो महीना कब साल में बदल जाता है पता नहीं चलता। और ऐसी ही कुछ इच्छाओं को हम किन्हीं कारणों से क़यामत तक ढकेलते हैं। मेरे लिए वैसी एक चीज़ है खैनी का सेवन। मैं शराब का नाम नहीं लूँगा क्योंकि उसकी उपयोगिता से मैं कॉलेज के दिनों में ही अवगत हो गया था। अगर आप शराब पीते हैं तो आपके लिए मित्र बनाना चुटकियों का काम हो जाता है।
उपयोगिता।
फिर भी खैनी खाने वालों के पास जो सौहार्दपना है वो अतुल्य है। अगर क़यामत के दिन नज़दीक हों तो कम से कम एक बार किसी अजनबी से खैनी मांगकर ज़रूर खाना चाहूँगा। या तब तक कुंवारा रहा तो एक बार अपनी पहली प्रेमिका को भी, जिसकी बहुत पहले शादी हो चुकी है, आखिरी बार देखने जाऊंगा। सीज़न टू एपिसोड 76 से थोड़ा और प्रेरित। मुझे लगता तो नहीं है, लेकिन आप लोगों की भी कुछ ऐसी इच्छाएं होंगी जिसको आपने क़यामत तक ढकेला हुआ होगा, तो ज़रूर साझा करें। विद्यालय में हिंदी व्याकरण उतनी अच्छी नहीं रही और विद्यालय के बाहर हम हमेशा खोरठा में ही काम चलाते रहे, तो गलतियों के लिए माफ़ कीजिएगा। जोहार।
Thank you Prime Romeo आपने एक लाइन बड़ी कही कि अगर दम किया हुआ पानी का की उपयोगिता समझते हैं तो उससे मित्र बनाना
Prime Romeo.
आसान हो जाता है।
चुटकियों में बन सकता है ऐसा।
हम्म।
दूसरे वाले में भी चुटकियों
चुटकी का, का, का ही कमाल होता है।
तालियों में हो जाता है सब काम।
पर ये जो ऐसी कोई इच्छाएँ जो जिनको हमने धकेला हो, अगर कभी बन पड़ा तो इन पर विस्तार से एक लंबी बातचीत अतुल सामने बैठे हैं, उन्होंने I am sure note कर लिया होगा कि क्या ये तीन ताल में इसको ले
ऐसी कोई इच्छाएँ इंसान अपनी इच्छाओं को धकेलता ही रहता है आगे।
तही है। हम्म।
इस पे ज़रूर बात करेंगे।
हाँ। और आखिरी आज की चिट्ठी यह है, ऑडियो चिट्ठी एक।
Teen Taal की गाड़ी के तीनों पहियों को एक सवारी का सादर प्रणाम। माहौल तो त्योहारों का है और झालर, झंडों और राजनीति के कलर की वैरायटी ने होली का मजा अभी दे दिया है। कलर से याद आया कि पिचहत्तरवें एपिसोड का रंग उम्मीद से उन्नीस ही रहा।
महाराष्ट्र से बोल रहे हैं।
कुछ चिट्ठियों ने किस तरह रंगत बनाई और चिट्ठियों से पहले की बकर भी थोड़ी लंबी खिंच गई। मन की शांति के लिए सीजन वन का श्रवण जयंती एपिसोड सुना जाए। मुंह खोल के इसलिए बता रहे हैं कि हम आपके शुभचिंतक हैं, इसलिए चलिए सौवीं तैयारी में भी लग जाया जाए और न्योता वाले श्रोताओं के लायक जो कोई सेवा हो तो बेहिचक कहिए। ताऊ का छोटी चिट्ठी भेजने का आदेश पा के ऐसा लग रहा है कि फल सब्जी को काट के सलाद बनाने के बजाय सजावट वाली मछली मगरमच्छ बनाना हो। थोड़ा डिफिकल्ट काम है, लेकिन कोई नहीं, कर लेंगे ये भी। शेष अगली बार। आपका अपना पुनेरी कनपुरिया। जय हो, जय हो, जय हो।
जय हो पुनेरी कनपुरिया की।
जय हो।
पुनेरी भैया गाजर के कमल फूल बनाते हैं गाजर के गुलाब बना के रख देते हैं। हा?
ये बहुत अच्छी उपमा दी है लेकिन उन्होंने ना कि
बहुत बढ़िया।
हाँ।
संक्षेप में चिट्ठी भेजने का मतलब। आप वैसे काट लेते हो कोई स्मार्ट कोई तरीके से?
नहीं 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 नहीं। लेकिन कमाल के लोग गाजर।
टमाटर से बनाते हैं मोस्टली फ्लावर तो,
हाँ हाँ।
हम्म,
लेकिन मैं मुझे मैं मूली को बहुत अच्छा ओवल शेप में बहुत ही बराबर उस मुझे मज़ा भी आता है और वो मुझे ऐसे गोल या लंबी काटी गई मूली नहीं पसंद है।
अच्छा।
किसी भी चीज़ को आकार दे, देने के लिए उसे काटना पड़ता है। अगर आपकी कट गई है तो आपको किसी ने आकार दे दिया है।
दे दिया।
हाँ।
ज़िंदगी है कट जाएगी।
वाह।
बहुत सारी चिट्ठियाँ और हैं। अतुल ने बताया है कि दिव्यम वत्स, गगन तलरेजा, बहानेबाज शर्मा, अमन राज, अखिलेंद्र प्रताप यादव, अनूप, मानव मिश्रा, माधव कंधारी, सूर्या शर्मा, कुणाल गौर, हरिप्रसाद सतपति, इन लोगों ने भी चिट्ठियाँ अपनी भेजी हुई हैं, पर समय की कमी से इस बार ये चिट्ठियाँ ले नहीं पा रहे हैं।
बहाने बात सर बहुत बहुत प्यारा नाम है।
आगे और एक एक नाम और रह गया इसमें। इनफैक्ट ये चिट्ठी तो मेरे सामने भी है। कहाँ गया? मयंक शर्मा, इनकी भी चिट्ठी आई हुई है, पर प्रोड्यूसर साहब सामने इशारा कर रहे हैं।
मुझे निकलना है इसलिए।
हाँ ताऊ को जाना है आ, किसी चिकित्सकीय काम से तो उसको डिले नहीं कर सकते। ये चिट्ठियाँ हमारे पास सुरक्षित हैं आगे इनको धीरे धीरे शामिल करेंगे। तो आपको चिट्ठियाँ लिखनी कहाँ हैं? रेडियो एट आज तक डॉट कॉम पर।
और हम कुछ देर और यहाँ रहे तो जम जाएंगे।
हाँ।
हाँ जम नहीं जाएंगे निकल जाएंगे।
मैं तो खैर पास से देख पा रहा हूँ जो आज हमने बात की है ना मास्क का लोथड़ा।
कितने हुरमुट हो तुम, कितना चिरकुट हो मैं,
क्या सितम है।
क्या सितम है कि हम लोग जम जाएंगे। इसलिए चलो।
रेडियो एट आज तक डॉट कॉम पर अपनी चिट्ठियाँ भेजिए या फिर यूट्यूब पर कमेंट कर दीजिए। Aaj Tak Radio का जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। उनका बहुत शुक्रिया जो बेटर रीच के लिए हमारे एपिसोड पर कमेंट करते हैं।
सी बी एफ आर करते हैं।
हाँ, और या वैसे भी कमेंट करते हैं, अपनी टिप्पणियाँ भी लिखते हैं।
हाँ
तो काउंटर के साथ लोग जो छोटी छोटी चीज़ें आइडेंटिफाई
हाँ हाँ।
मैं एंजॉय करने लगा हूँ अभी खाली टाइम में भी मैंने देखा है कुछ कुछ कमेंट्स मैंने पढ़े हैं, कुछ चिट्ठियां पढ़ी हैं, उसमें बहुत मजा आ रहा है।
करते हैं, हाँ वो मज़ा आता है। हाँ। हम्म, हाँ। तो लिखिए और तब तक के लिए अगले एपिसोड के लिए जय हो, जय
जय
जय हो, जय
हो, जय हो।
हो जय हो जय हो।
हो, जय हो।